हेलो बच्चा party, welcome to this amazing platform of Defence Wallah। मेरा नाम है मोहित पुनिया और पुनिया जी की दुनिया में आपका स्वागत है दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। और एक क्लास नहीं हुई थी हमारी, क्यों नहीं हुई थी उसके मल्टीपल रीजंस हैं, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, सिलेबस पूरा होगा इसकी हमें हमने गारंटी ली है, वो करवा के रहेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात सर, टेस्ट सीरीज का क्या हुआ सर? बिल्कुल बिल्कुल, आज क्या तारीख है सर? पांच है ना, हाँ, और चार पांच दिन और फिर आपको एक टेस्ट सीरीज आपकी टेस्ट सीरीज, इनफैक्ट एक और वीडियो भी बनेगा, छोटा सा शॉर्ट वीडियो, जिसमें आपको टेस्ट सीरीज के बारे में थोड़ा सा गाइडेंस दी जाएगी कि कैसे अटेम्प्ट करने हैं टेस्ट और कैसे कितने टेस्ट होंगे, क्या पैटर्न होगा, कितने क्वेश्चन होंगे, पार्ट टेस्ट कितने होंगे, फुल टेस्ट कितने होंगे, तो उसके अंदर पूरी आपको गाइडेंस मिल जाएगी। बहुत जल्द, मतलब बहुत ही जल्द आपको बता देंगे। चलो यार, तुम्हें बता दूं क्या, पहला टेस्ट दस तारीख को है क्या? शायद तक दस तारीख को है, ठीक है। पेपर रेडी हो चुके हैं आपके, सब कुछ तैयारियां पूरी हैं, जस्ट आपका थोड़ा सा वेट और और टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो जाएगी। तो आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, straight lines. Straight lines में हम बेटा देखो कार्टेशियन सिस्टम और straight lines, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट कॉनिक्स की बात करें तो आपको अच्छे नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। अगले इस हफ्ते हम ये कॉनिक्स पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे, इसलिए हमारी तीन क्लासेस रखी गई हैं, एक में straight lines, एक में हम सर्कल्स और तीसरे में हम पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला के क्वेश्चंस कर लेंगे, ठीक है। और अगले हफ्ते फिर हम स्टैट्स से स्टार्ट करेंगे। नया हफ्ता, नई बातें, नई सब चीजें होंगी, तो स्टैट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टैट्स मैं सोच रहा था आपको करवा दूं, लेकिन अभी इस हफ्ते पूरे कॉनिक सेक्शन खत्म कर देते हैं, then we will be discussing about stats, उसके बाद आपको मैं बता दूंगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें सर, आज हम क्या करने वाले हैं, पूरा straight line Cartesian coordinate system जो है आपका पूरा समझाएंगे, स्ट्रेट लाइन की बात करेंगे और उसके बाद ऑब्वियसली सर एज यूजुअल हम क्वेश्चंस भी करने वाले हैं। ये लाइट चेंज हो रही है ना, ये एक लड़का लगा हुआ है यहाँ पे, दोस्त है हमारे, वो थोड़े प्रॉब्लम कर रहे हैं ना, कोई बात नहीं। चलिए, उससे पहले स्ट्रेट लाइन स्टार्ट होने से पहले एक बच्चे ने मुझे कुछ भेजा था, वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं कि this is a straight line, this is a straight line. ये है पुनिया जी और ये है हम, ठीक है। तो this is a straight line, this is a dash line, this is a dotted line, but this is a unforgettable line. ये क्या लिखा हुआ है, पुनिया जी की दुनिया में आपका स्वागत है। तो जैसा कि हम आपका स्वागत कर चुके हैं, पुनिया जी की दुनिया में आपका स्वागत है दोस्तों। आइए स्टार्ट करते हैं आज का chapter which is straight lines. Straight line पढ़ने से पहले बेसिक नॉलेज दे देता हूं आपको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम की। देखिए ध्यान से, ऑब्वियस सी बात है, सबको पता है कि सर हमारे पास दो परपेंडिकुलर लाइंस की अगर 2D plane में अगर हम बात करें तो दो परपेंडिकुलर लाइंस हैं जिनको हम नाम, जिनका नाम जो नामकरण हुआ था सर वो क्या है, X axis and Y axis. ठीक है, इसके ऊपर बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन आप लोगों से पूछूंगा, तकरीबन जब हम स्लोप की बात कर रहे होंगे तब पूछूंगा। ठीक है, तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ऊपर ये दो परपेंडिकुलर लाइंस हैं जो कि आपके इस पूरे प्लेन में, इस पूरे प्लेन को चार पार्ट में डिवाइड कर रही हैं, चार क्वाड्रेंट्स में डिवाइड कर रही हैं। इनका नाम हम first, second, third, fourth quadrant दे देते हैं। सबको पता है ये चीज, है ना। अगर कोई पॉइंट होता है इसके अंदर तो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स एक्स कॉमा वाई, एब्सिसा और ऑर्डिनेट बोलते हैं। अगर किसी को नाम नहीं पता, उम्मीद करता हूं सबको पता होगा सर ये तो, ये एक्स को क्या बोलते हैं बेटा, एब्सिसा, वाई को क्या बोलते हैं, ऑर्डिनेट सर, और दोनों को साथ बोल देते हैं coordinates of the point P, मतलब एड्रेस है। जैसे कि मेरा एड्रेस, नहीं नहीं नहीं, मेरा एड्रेस नहीं बताऊंगा, लेकिन पॉइंट पी का एड्रेस क्या है, एक्स कॉमा वाई है। ओके ठीक है सर। तो ये पॉइंट जो पी है, पी तक पहुंचने के लिए आपको एक्स और वाई की वैल्यूज चाहिए होगी, ऑब्वियस सी बात है। अगर जैसे मान लो पॉइंट पी है, उसको मैं बोल देता हूं थ्री कॉमा फोर है, थ्री कॉमा फोर है, तो कहना इसे ये डिस्टेंस फोर यूनिट्स हो गया और ये डिस्टेंस थ्री यूनिट्स हो गया। ठीक है सर। तो अगर एक्स एक्सिस से बात करें पॉइंट थ्री कॉमा फोर का, तो डिस्टेंस कितना है बच्चे, फोर यूनिट्स। एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितना होता है, एक्स एक्सिस से डिस्टेंस ऑर्डिनेट होता है सर। एक्स एक्सिस से डिस्टेंस हमेशा क्या होगा, जो इसका ऑर्डिनेट होगा वो एक्स एक्सिस से डिस्टेंस होगा। वाई एक्सिस से डिस्टेंस कितना होगा सर, डिस्टेंस की बात हो रही है यहाँ पे, है ना। कहीं लिख दो कि सर एक्स एक्सिस वाले को तो एब्सिसा कहते हैं। डिस्टेंस फ्रॉम, डिस्टेंस फ्रॉम की बात हो रही है बेटा, डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस हमेशा कितना होगा, ऑर्डिनेट होगा, और डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस क्या होगा, हमेशा एब्सिसा होगा सर। क्या होगा सर, एब्सिसा होगा। ठीक है, तो अगर इसके इसकी बात करें हम थ्री कॉमा फोर है, थ्री कॉमा फोर का एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितना है, फोर यूनिट्स, और वाई एक्सिस से डिस्टेंस कितना है, थ्री यूनिट्स। सिंपल, बहुत सिंपल है सर। ये बेसिक सी नॉलेज थी कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम की। अगर हम आगे बढ़े, हम बात करते हैं सेक्शन फॉर्मूला की। पहले हम बात कर लेते हैं सेक्शन फॉर्मूला की, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा सेक्शन फॉर्मूला क्या होता है बेटा। सेक्शन फॉर्मूला देखिए ध्यान से, अगर कोई लाइन सेगमेंट है AB, this is a line segment AB, देखो इसके अंदर आपको सेक्शन फॉर्मूला, फिर इंपॉर्टेंट सेंटर्स ऑफ ट्रायंगल उसकी बात भी करेंगे, उसके बाद स्ट्रेट लाइन पे आएंगे। ये बेसिक्स करना बहुत जरूरी है, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ए बी एक लाइन सेगमेंट है, let us assume there is a point P which divides its in ratio m ratio n। तो प्रूफ में नहीं जाएंगे, कोई मतलब नहीं है प्रूफ का, लेकिन अगर हम बात करें अगर इसके कोऑर्डिनेट्स x1, y1 है, देखो ध्यान से, पूरी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमेशा याद रखना, जब भी नॉन चीजें हैं, नॉन मतलब जैसे मैं आपका नॉन हूं, आप मेरे नॉन हो, है ना, हाँ, तो नॉन चीजें हैं उनको हम x1 y1 x2 y2 x3 y3 ऐसे लेके चलेंगे, ठीक है। और जो वेरिएबल या अननोन है उसको हम x y ऐसे लेके चलेंगे, x y z इनमें चलेंगे, ठीक है। हमेशा याद रखना ये चीज, आगे भी आज भी ये हम यूज करेंगे। तो अगर मान लो इन दोनों के कोऑर्डिनेट्स नॉन है x1, y1 x2, y2, then we can say this कि पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, P points के कोऑर्डिनेट होंगे mx2 plus nx1 upon m plus n, upon m plus n, and similarly my2 plus ny1 upon m plus n will be your ordinate of the point P, ordinate of the point P। ठीक है सर, ये कौन सा है, ये है इंटरनल डिवीजन, इंटरनली डिवाइड कर रहा है जो। अगर एक्सटर्नली होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, mx2 minus mx1 हो जाता है अपॉन m minus n हो जाता है, ये आपको पता है, जिसको नहीं पता कोई दिक्कत नहीं है, आप पता लग जाएगा, सिर्फ यहां माइनस करना है और यहां माइनस करना है। एक्सटर्नल डिवीजन का मतलब क्या हुआ बेटा, जैसे मान लो ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट बी है, तो ये पॉइंट पी है, एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है, है ना, तो एपी रेशो बीपी की बात कर रहे हैं, एपी रेशो बीपी की, तो ये एक्सटर्नल डिवीजन हो गया, इस लाइन सेगमेंट से बाहर चला जाता है, उसको हम एक्सटर्नल डिवीजन बोलते हैं। ठीक है सर, अगर ऐसा होता है, अगर ऐसा होता है तो अब हम बात कर लेते हैं हार्मोनिक कॉन्जुगेट की। अब ये हार्मोनिक कॉन्जुगेट क्या होते हैं समझने की कोशिश करिएगा। इफ अ पॉइंट पी, मान लो एक पॉइंट पी है which divides internally AB internally in the ratio m ratio n, m ratio n, and Q divides AB externally in the ratio m ratio n। तो Q कहीं यहां कहीं है और वो उसको m ratio n में डिवाइड कर रहा है। अगर ऐसा हो रहा है तो आप बोल सकते हो कि AP, AB, AQ are in HP, are in HP। क्या बोलोगे बेटा? अगर ऐसा हो रहा है तो आप बोलोगे AP, AB and AQ are in HP। किसमें है? HP में। अगर HP में होते हैं तो यू कैन से, ये रिजल्ट तो आप निकाल सकते हो ना, ये कौन सा है? रेसिप्रोकल एपी में होगा। अगर रेसिप्रोकल एपी में होगा तो ट्वाइस जो एबीसी अगर एपी में होते हैं दोस्तों, तो सबको पता है अगर एबीसी एपी में है सर तो twice of B is equal to A plus C. तो ये रिजल्ट वहीं से आता है कि twice of one upon A B is equal to one upon A P plus one upon A Q.
ये रिजल्ट इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज मतलब याद रह जाएगी, है ना। याद कैसे रहोगे? हार्मोनिक कंजुगेट की बात कर रहे हैं। P R Q, P and Q जो है they are known as the harmonic conjugate of each other, ठीक है, with respect to obviously A की बात हो रही है। तो ये है हार्मोनिक कंजुगेट का कंसेप्ट। छोटा सा कंसेप्ट था, इंपॉर्टेंट लगा इसीलिए मैंने आपको बताया। क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, लेकिन अगर पूछ लिया तो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए जो हमें ना आता हो, है ना, हमें नहीं आता हो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे किसकी बात करें? Area of triangle with vertices. जब आपको वर्टिसेस गिवन है तो area of triangle using determinant आप ऐसे लिख सकते हो, लेकिन मैं आपको बोलूंगा कि आपको ऐसे नहीं लिखना। क्यों नहीं लिखना? देखिए ध्यान से, आ, ये डिटर्मिनेंट फॉर्म है एरिया की। एरिया निकालने के लिए डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालो। Obviously this is not modulus, this is determinant, तो इसकी वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव आती है। लेकिन area, area being area, area कहेगा भैया हम तो होंगे पॉजिटिव हमेशा, आप हमें नेगेटिव नहीं कर सकते। तो एरिया जो होता है वो पॉजिटिव क्वांटिटी होती है। अगर ये वैल्यू नेगेटिव आ रही होगी तो इसको आप पॉजिटिव बना लीजिएगा, ठीक है। और जैसे ही आपने पॉजिटिव बनाया आप क्या बोल दोगे कि वो एरिया हो जाएगा। इस हाफ को मत भूल जाइएगा दोस्तों, इस हाफ को मत भूलिएगा। X one y one one, x two y two one, x three y three one. इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालना बहुत ईजी है, ठीक है सर। लेकिन, लेकिन दोस्तों अगर मैं आपको बोलूं ये चीज कि सर आपने अभी बोला कि इसका एरिया ऐसे मत निकालिएगा, तो फिर कैसे निकालें? हाँ देखिए ध्यान से, अगर आपको वर्टिसेस गिवन है, इफ वर्टिसेस आर नॉन, देखिए ध्यान से कुछ नहीं करना, इफ वर्टिसेस आर नॉन तो we can say x one y one, x two y two, x three y three, और वापस से पहले वाला कोऑर्डिनेट एक्स वन वाई वन लिख दीजिए, एक्स वन वाई वन लिख दीजिए। अब देखिए ध्यान से, जब नीचे की साइड मल्टीप्लाई करना है आपको, जब नीचे की साइड आ रहे हो तो पॉजिटिव साइन के साथ आना। किसके साथ? पॉजिटिव साइन के साथ, कि x one y one sorry y two plus x two y three plus x three y one, x three y one minus, जब आप ऊपर की साइड जा रहे हो बेटा, ऊपर की साइड जा रहे हो तो नेगेटिव साइन के साथ जाना है और कुछ नहीं करना, बस नेगेटिव साइन के साथ जाना है और कुछ नहीं करना। माइनस क्या लिखोगे बेटा आप? Minus x one y three minus x three y two minus x two y one. और एक इस हाफ को मत भूल जाइएगा, अदरवाइज हमेशा आंसर डबल आएगा और मार्क्स आधे आएंगे, आधे भी नहीं है ना, नेगेटिव आएंगे सर, ये तो है, ठीक है। तो हमेशा याद रखिएगा कि इस हाफ को लिखना ही लिखना है। क्या करना है बेटा, कोऑर्डिनेट्स लिखे ऐसे और x one y two cross multiply करते जाना है। नीचे की साइड आ रहे हो तो पॉजिटिव वाला, ऊपर जा रहे हो तो नेगेटिव साइन के साथ। This will give you the area of triangle, area of triangle. In fact अगर आपके पास एन साइडेड पॉलीगन है तो, तो भी ये फॉर्मूला एप्लीकेबल है। सेम प्रोसेस करना है, क्योंकि एन साइडेड पॉलीगन क्या होता है समझने की कोशिश करिए। एन साइडेड पॉलीगन मान लो चलो फोर साइडेड पॉलीगन है, मतलब क्वाड्रिलेटर है, तो ये दो ट्रायंगल से बना है, इस एरिया और इस एरिया को ऐड करना है, तो एक बार इस एरिया निकालो, एक बार ये वाला एरिया निकालो, बात एक ही है। रेदर देन डूइंग दिस, मैं क्या बोलूंगा आपको, अगर n sided polynomial, n sided polygon दे रखा है तो क्या बोलोगे, सिंपल वर्टिसेस गिवन है x one y one, x two y two, x three y three up to x n y n. वही वापस से करना है कि जब नीचे की साइड आ रहे हो तो पॉजिटिव साइन और ऊपर की साइड जा रहे हो तो नेगेटिव साइन, और कुछ नहीं करना। और एक हाफ को मत भूलना दोस्तों, बस सेम वे से आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। Rather than converting them in triangles, directly use this formula. और हाफ मत भूल जाना, हाफ मत भूल जाना सर, ठीक है। तो आपके पास एरिया ऑफ पॉलीगन भी आ जाएगा, एन साइडेड पॉलीगन, ठीक है सर, ठीक है सर जी, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा ध्यान से, आगे बढ़ते हैं बेटा, ये बेसिक चीजें हैं, I hope so कि आपको ये पता होंगी। नेक्स्ट है कोऑर्डिनेट्स ऑफ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। कौन कौन से पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इसके कोऑर्डिनेट्स आपको डायरेक्टली याद होने चाहिए। जो याद है अच्छी बात है, अगर नहीं है तो अब कर लीजिएगा। दो कोऑर्डिनेट्स मैं आपको बताऊंगा, दो आपके काम के नहीं है, फिर भी जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो अगर क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उनके कोऑर्डिनेट्स लिख सकते हैं, याद कर सकते हो आप, लेकिन मैं आपको नहीं कहूंगा कि याद करिए। इतनी कितनी चीजें याद करोगे भैया, दिमाग है सर, कितनी चीजें याद करें ये तो बताओ, है ना। हाँ नहीं नहीं, इतनी चीजें याद नहीं करवाएंगे आपको, टेंशन मत लीजिए। हम आपको जो इंपॉर्टेंट, जो रेलेवेंट चीज है, जो डायरेक्टली यूज होती हैं, उन्हीं चीजों को याद करिए। इररेलेवेंट चीजों को पढ़ने का अब टाइम नहीं है। आप कोई जेई का एग्जाम या पीएचडी नहीं करने वाले, आप अभी आपको एनडीए का एग्जाम लिखना है बेटा, जिसमें कंसेप्ट आता है, क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो करिए, नहीं याद है क्या करें भाई। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो है सेंट्रोइड। क्या है बेटा? सेंट्रोइड। सेंट्रोइड क्या होता है दोस्तों?
सेंट्रोइड होता है मीडियंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। और मीडियन क्या होती है? मीडियन होती है सर एक वर्टेक्स से सामने वाली साइड के मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन को हम मीडियन कहते हैं। अब ये जो तीन मीडियन होगी, क्योंकि तीन साइड हैं, तीन वर्टेक्स हैं, तो तीन मीडियन होगी। जो तीन मीडियम मीडियन होगी वो आपकी कॉन्करेंट होंगी। क्यों कॉन्करेंट कह रहा हूं? Because they will pass through a point, और वो पॉइंट क्या कहलाता है? वो पॉइंट कहलाता है सेंट्रोइड, जिसको हम जी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं बेटा? जी से डिनोट करते हैं। अगर ये एक मीडियन है, ये एक मीडियन है और ये तीसरी मीडियन है, तो ये तीनों इस पॉइंट से पास करेंगी जिसका नाम है जी भैया, जी, ठीक है ना। ऑब्वियसली बात है, आपको पता है मीडियन है तो ये तो इस रेशो में वन रेशो वन में डिवाइड करेगी, लेकिन मीडियन को सेंट्रोइड जो है टू रेशो वन में डिवाइड करेगा। किसमें डिवाइड करेगा? टू रेशो वन में डिवाइड करेगा हमेशा, ठीक है। अगर इसके कोऑर्डिनेट्स की बात करें, if the coordinates of this are x one y one, आप निकाल सकते हो कैसे निकाला ये बहुत बेसिक है, x two y two, x three y three. देखो ध्यान से, अगर ये कोऑर्डिनेट्स पता है आपको तो इनके मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकाल सकते हो बिल्कुल। सेक्शन फॉर्मूला के बजाय डायरेक्टली मिड पॉइंट फॉर्मूला, जहां पे m ratio n की वैल्यू वन वन होगी। जैसे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आए, अब इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालने तो टू रेशो वन से निकाल सकते हो इजिली। तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स आते हैं x one plus x two plus x three by three upon comma y one plus y two plus y three by three, ठीक है। ये किसमें है? टू डी में बात कर रहे हैं बेटा। अगर थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में ट्रायंगल दे रखा है आपको तो ऑब्वियसली बात है जेड कोऑर्डिनेट भी दे रखा होगा। जेड कोऑर्डिनेट दे रखा है तो मीडियन में भी जेड, सॉरी सेंट्रोइड में भी जेड कोऑर्डिनेट आएगा, बिल्कुल आएगा सर। वो जेड कोऑर्डिनेट क्या होगा? सेम इसी वे से z one plus z two plus z three by three हो जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका। सेंट्रोइड जो होता है हमेशा अंदर लाई करता है, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि which of the following statements are true और false. Centroid always lies inside the triangle, true statement. Orthocentre always lies in the triangle. बताओ क्या होता है भाई, बताओ, अभी बता दूंगा मैं, ठीक है चलो सर। और ये पॉइंट मैंने आपको पहले ही डिस्कस कर लिया कि टू रेशो वन में आता है, किस साइड से? वर्टेक्स की साइड से टू रेशो होता है और मीडियम साइड की साइड जो है वो वन हो जाएगी। ठीक है सर जी, सर जी आगे बढ़े, आगे बढ़े सर जी, हाँ चलो सर जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए ध्यान से, इन सेंटर। इन सेंटर क्या होता है? Point of concurrence of three angle bisector of a triangle. Angle bisector की बात हो रही है, उसका अगर हम पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस का मतलब कॉन्ग्रुएंट होंगी, कॉन्करेंट होंगी कौन सी, कौन सी लाइंस? एंगल बाइसेक्टर सर। ये अगर एंगल बाइसेक्टर है, ये अगर एंगल बाइसेक्टर है, तो ये भी एंगल बाइसेक्टर होगा, और ये एंगल बाइसेक्टर जो पॉइंट है इसको हम बोलेंगे इन सेंटर, और जो इन सेंटर होता है उसको हम आई से डिनोट करते हैं। आप इसको ये भी बोल सकते हो कि अगर एक ट्रायंगल के अंदर सर्कल बनाते हैं जो तीनों साइड को टच करता हुआ निकल रहा है, जो तीनों साइड को टच करते हुए निकल रहा है, तो उस सर्कल के सेंटर को हम इन सेंटर कहते हैं। Inside the triangle in circle, outside the triangle circum circle, है ना? हाँ सर, पता है सर हमें, ठीक है सर। इसके लिए आपको बेसिक सी एक थ्योरम आनी चाहिए कि angle bisector divides the opposite side in the ratio of side containing the angle. उस अगर ये थ्योरम आपको पता है तो आप इसे कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हो। अगर नहीं पता तो क्या करें सर, फिर हमारा वीडियो ध्यान से देखा करो, है ना, उसमें आपको डायरेक्टली बता देंगे आपको कि क्या है आई जो कोऑर्डिनेट्स हैं उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बेटा, a into x one. A क्या है, अगर a x one comma y one है तो पॉइंट ए है, पॉइंट ए के सामने वाली साइड स्मॉल ए है। कभी भी हम जब भी हम बात करेंगे किसी भी ट्रायंगल की, ए बी सी ट्रायंगल की, अगर हम बात करते हैं दोस्तों ए बी सी किथे गई सी, है ना, ठीक है sir, A B and C, ये क्या है, ए बी सी है भैया सर। अगर हम बात करें इन सेंटर की सर, तो एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करोगे, बस इतने ही बहुत हैं, इससे भी कर सकते हो आप, बस काम हो जाएगा आपका। यहां से इसके पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे in the ratio C ratio B, तो ये ये भी नॉन है, बी भी नॉन है, सी भी नॉन है, ए भी नॉन है। तो अगर आप कोऑर्डिनेट्स निकालना चाहते हो तो वो क्या आएंगे, a into x one plus b into x two plus c into x three upon a plus b plus c. Similarly आपके ऑर्डिनेट्स भी ऐसे ही आ जाएंगे, समझ रहे हो। बहुत बेसिक चीज है ये, फॉर्मूला याद रखने के लिए बहुत इजी है, इसीलिए इसके प्रूफ वगैरह नहीं करवा रहे। प्रूफ करवा, करने चाह रहे हो तो उसके लिए आपको हिंट दे रहा हूं कि कैसे करने हैं, ठीक है sir, okay sir, okay. In centre as the name suggest, मैं हूं अंदर का सेंटर, इन सेंटर है ना, अंदर की साइड रहेगा ये, ये बाहर नहीं जाएगा भैया, ये बाहर चला गया तो घमासान हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने कुछ गलती की होगी फिर तो ऐसा हो ही नहीं सकता ये बाहर चला जाएगा। इन सेंटर मतलब इन सर्कल का सेंटर, इन सर्कल मतलब ट्रायंगल के अंदर। अब बताओ इससे इजी क्या हो सकता है, इसको याद रखना तो बहुत इजी है। इन सेंटर क्या होता है और ये अंदर की साइड लाई करता है, ठीक है सर। नेक्स्ट बात करते हैं, अच्छा इन सेंटर को डिनोट किससे करते हैं, आई से। सरकम सेंटर की अगर हम बात करें तो सरकम सेंटर क्या है, डिनोट किससे करते हैं, ओ से डिनोट करते हैं। और ये भी क्या है, perpendicular bisector of three sides.
का point of intersection. Perpendicular bisectors, किसकी बात कर रहा हूं मैं? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को हम क्या बोल रहे हैं? सरकम सेंटर। क्या बोल रहे हैं बेटा? सरकम सेंटर। ठीक है सर। अब ये भी आप कैसे समझ सकते हो, देखिए ध्यान से, कोई ट्रायंगल है और इससे पास होता हुआ एक सर्कल ड्रॉ कर रहे हो आप, इन तीनों वर्टेक्स से पास होता हुआ एक सर्कल ड्रॉ किया मैंने, कुछ ऐसा सर्कल आया है ना। ठीक है सर। अब देखिए ध्यान से, perpendicular bisectors of the side, perpendicular bisectors, ये जो सेंटर है इसको आप क्या बोलोगे? This is known as circumcentre. क्या कहलाएंगे बेटा ये? ये कहलाएंगे भाई साहब, इनका नाम लिखा गया है सरकम सेंटर, नाम रखा गया है सरकम सेंटर। अब आप इससे ये जो आप फाउंडेशन क्लासेस में पढ़ते हो बेसिक जी थ्योरम, कौन सी theorem? Perpendicular from the centre of a circle bisects the chord. तो ये देखो ये कोड है, इसको बाइसेक्ट करेगा तभी तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, और इसका वाइसा वर्सा भी ट्रू होता है। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि अगर कोई कोड है सर्कल की तो उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो है वो सेंटर से पास करेगा। तो ऑब्वियस सी बात है ये क्या हो जाएगा आपका सेंटर हो जाएगा। जहां तीनों कोड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पास कर रहे हैं उसको हम क्या बोल रहे हैं? सरकम सेंटर बोल रहे हैं सर। क्या बोल रहे हैं दोस्तों? सरकम सेंटर बोल रहे हैं। अब इसको निकालने का तरीका क्या होता है? एक तरीका मैं बता देता हूं आपको, देखिए ध्यान से। ओके, कुछ दिखा तो नहीं? ओके कोई बात नहीं, दिख गया तो कोई बात नहीं, ठीक है। <laughs> अब बच्चे ना पॉज कर करके देखेंगे, अरे टाइम वेस्ट मत करो, टाइम वेस्ट मत करो, ठीक है। आइए देखिए ध्यान से, I was saying कि अगर ये पॉइंट आपका O है, ये वर्टेक्स A है, ये B है, ये C है, तो you can say O के वर्टेक्स निकालने, मान लो x, y ले लिया, ठीक है। तो A B C के अगर वर्टेक्स पता है तो कहना इसे OA is equal to OB and OA is equal to OC, दोनों जो है वो रेडियस के बराबर है। बिल्कुल सही बात है सर। अगर ऐसा है तो इनके स्क्वायर्स भी बराबर हैं, डिस्टेंस फॉर्मूला से आप इजीली निकाल सकते हो। उम्मीद करता हूं डिस्टेंस फॉर्मूला तो आता होगा। अरे क्या कर रहे हो भैया, डिस्टेंस फॉर्मूला तो आता है sir. x2 minus x one का whole square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर का अंडर रूट। ठीक है sir, this is known as your circumcentre. किसी भी ट्रायंगल का सरकम सेंटर क्या हो गया? सरकम सर्कल। एक दिन मैं बता रहा था ना, सरकम सर्कल। सरकम का मतलब क्या होता है? ऐसे ऊपर ऊपर से नजर मार लेना है ना, तो ये ऊपर ऊपर से निकल जाता है, मतलब तीनों वर्टेक्स के बाहर, तीनों वर्टेक्स के पॉइंट जो हैं उनसे पास करता है, उसको हम क्या बोलेंगे?
सर राम मास्टर चिल्लावा क्यों है, है ना। एक आएंगे अभी यादव जी कहेंगे अरे मास्टर यादव जी लवजू है आपके साथ, है ना। लवजू क्या है सर? लवजू बस ऐसे ही है, एक ऐसे ही वर्ड है, है ना। मेरा एक दोस्त बोलता था लवजू, वो थोड़ा उसका टच आता था पंजाबी डोगरी भाषा का आता था, तो वो डोगरी भाषा में लव यू तो बोल नहीं पाता था, लवजू बोलता था, लवजू, ए जे जू एल ऐसा नाम करता था वो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट देखिएगा ध्यान से, ऑर्थो सेंटर। ऑर्थो सेंटर क्या है बेटा? Point of concurrence of three altitudes. पहले हम बात किसकी कर रहे थे? पहले हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स की बात कर रहे थे, अब ऑल्टीट्यूड्स की बात कर रहे हैं। ऑल्टीट्यूड का मतलब क्या होता है? किसी भी एक ट्रायंगल से वर्टेक्स से, वर्टेक्स से सामने वाली साइड पे अगर परपेंडिकुलर ड्रॉप करें और यू कैन से हाइट की बात कर रहे हो आप सर, तो वो क्या है? ऑल्टीट्यूड कहलाएगा। वो क्या कहलाएगा बेटा? ऑल्टीट्यूड कहलाएगा। अब देखिए ध्यान से, जैसे राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसका ortho centre denoted by H, H जो है वो यहीं पे हो जाएगा। इस पॉइंट से ऑल्टीट्यूड ड्रॉप किया तो इस साइड पे यहां आया, इस पॉइंट से सामने वाली साइड पे ऑल्टीट्यूड ड्रॉप किया यहां आया, तो एच जो है in fact vertex of the right angle जो होगा वही आपका ऑर्थो सेंटर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज मैंने आपको बता दी। अगर हम एक्यूट एंगल ट्रायंगल की बात करें तो ऑर्थो सेंटर अंदर लाई करेगा, लेकिन ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर बाहर भाग जाएंगे, वो कहेंगे भैया टाटा बाय बाय। कैसे सर? देखो ध्यान से, ये तो बेसिक सी चीज है। अब इस पॉइंट से सामने वाली साइड में वर्टेक्स कैसे ड्रॉ करोगे आप, सॉरी ऑल्टीट्यूड कैसे ड्रॉ करोगे? ऑब्वियस सी बात है सर, इस साइड को एक्सटेंड करना पड़ेगा और फिर ऑल्टीट्यूड ड्रॉ होगा। बस ये ऑल्टीट्यूड कहीं ना कहीं मिलेगा इन बाकी तीन ऑल्टीट्यूड से, बाकी तीन ऑल्टीट्यूड से मिलेगा कहीं ना कहीं। हाँ बिल्कुल मिलेगा सर। कैसे मिलेगा? जैसे अब इसका ऑल्टीट्यूड ड्रॉ किया यहाँ पे तो ये तो मिलेगा नहीं, अरे इसको एक्सटेंड कर दो, ये मिलेगा ऐसे जाके, अरे मिल, मिलेंगे बेटा, ये मिलेंगे कहीं ना कहीं जाके जरूर मिलेगा ये, है ना। तो ये यहाँ कहीं पॉइंट का वर्टेक्स सॉरी ऑल्टीट्यूड मिलेंगे, और जैसे ही ऑल्टीट्यूड मिले तो आप क्या बोलोगे, वो पॉइंट कौन सा है? ऑर्थो सेंटर है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात हुई। अब हमारा चैप्टर जो है इसके बाद से स्टार्ट होगा, इसके बाद से हम बेसिक दो बातें और करके फिर स्ट्रेट लाइन स्टार्ट करेंगे। देखिए ध्यान से, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर स्टार मार्क कर लीजिएगा। अगर स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आता है, अगर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते हैं तो आपको ये याद होनी चाहिए स्टेटमेंट। इनफैक्ट याद करने वाली कुछ है नहीं, बेसिक चीजें हैं जो खुद ही समझ सकते हो। अगर ट्रायंगल इक्विलेटरल है तो आप कह सकते हो centroid, incentre, orthocentre and circumcentre coincide, मतलब, मतलब सबका एड्रेस सेम है, मतलब सब एक जगह रहते हैं, एक घर में ये चारों दोस्त जो हैं साथ रहते हैं भैया, साथ क्या उसी कमरे में रहते हैं, उसी जगह रहते हैं, एक के ऊपर एक रहते हैं, है ना। जैसे कॉलेज से जस्ट पास आउट हुए रहे हो आप, मान लो, कहाँ कॉलेज की बात कर रहे हो सर आप, ऐसी एग्जांपल दे रहा हूं, कॉलेज से जस्ट पास आउट हो रहे हो, दो तीन दोस्त हैं जो कि सेम जगह जॉब करने जा रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, सेम फ्लैट में रहेंगे, है ना। तो सबका एड्रेस क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। वैसे ही इनका एड्रेस भी सेम है। सर आपके साथ हुआ लग रहा है? हाँ हाँ, मेरी कॉलेज लाइफ चार साल की नहीं थी, मेरी कॉलेज लाइफ काफी लंबी हो गई थी, क्योंकि हम चार साल के बाद पांच दोस्त एक फ्लैट में रहते थे और दोस्त दोस्त की तरह ही रहते थे, है ना। वो जो बैचलर्स लड़के होते हैं, बिल्कुल क्या दिन थे वो। अब तो, अब तो घर जाते हैं तो ऐसा लगता है कि यार चलो ठीक है, साफ सफाई है, सब कुछ है, है ना। पहले जाते थे तो ऐसा लगता था अरे कहाँ आ गए हैं हम, क्या हो गया ये हमें, है ना, मतलब ऐसे था हमारा हाल। चलिए, orthocentre, centroid and circumcentre are always collinear, ये हमेशा एक ही लाइन में लाई करेंगे। कौन कौन बेटा? ऑर्थोसेंटर की बात हो रही है, सेंट्रॉइड की बात हो रही है और सरकम सेंटर की बात हो रही है, एच की बात हो रही है, जी की बात हो रही है और ओ की बात हो रही है। They always, they are always collinear and centroid जो होता है वो डिवाइड करता है line segment joining orthocentre and circumcentre in the ratio two ratio one. Two ratio one की बात हो रही है। कौन डिवाइड करता है? सेंट्रोइड डिवाइड करता है। आइसोसेलेस ट्रायंगल की बात करें तो orthocentre, circumcentre, incentre, centroid lie on the same line, same line के ऊपर लाई करते हैं, ठीक है। <clears throat> चारों पॉइंट, चारों पॉइंट सेम लाइन के ऊपर लाई करते हैं। अगर हम क्वाड्रिलेटरल्स की बात करें, कुछ इंपॉर्टेंट बातें क्वाड्रिलेटरल्स की, बेसिक बातें हैं ये जो आपको पता होना चाहिए। पैरेललोग्राम है, डायगोनल्स बराबर नहीं होते, अपोजिट साइड्स बराबर होती है, पैरेलल होती है, ठीक है, बराबर होती है और पैरेलल होती है, ठीक है। रेक्टेंगल जो है डायगोनल्स बराबर होते हैं, also opposite sides are equal, opposite sides equal होती है, ठीक है sir. In a rhombus all sides are equal but diagonal क्या होते हैं, बराबर नहीं होते हैं। डी वन डी टू अलग अलग डायगोनल होते हैं, ये आपको पता है। In a square all sides are equal and diagonals are also equal. क्या रेक्टेंगल के डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को? बिल्कुल करते हैं, है ना, करते हैं क्या, बताओ बताओ भाई। नेक्स्ट देखिए, कोई भी पैरेललोग्राम है, डायगोनल्स जो होंगे वो बाइसेक्ट करेंगे, डायगोनल्स जो है वो बाइसेक्ट करेंगे। तो आप यहां से जो अभी मैंने क्वेश्चन पूछा था उससे रिलेट कर सकते हो कि रेक्टेंगल जो है रेक्टेंगल जो है उसके डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं या नहीं करते, ठीक है। आइए अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज का चैप्टर। सर इतनी देर से क्या कर रहे थे, इतनी देर से क्या कर रहे थे सर? ये अरे ये तैयारी हो रही है। जैसे क्रिकेट खेलने जाते हो तो थोड़ा वार्म अप करना पड़ता है, जिम जाते हो तो पहले बॉडी को गर्म करना पड़ता है, वार्म अप करना पड़ता है, है ना। पुशअप्स मारते हो, पुलअप्स मारते हो, रनिंग पे जाते हो तो हल्का फुल्का स्ट्रेचिंग करनी पड़ती है। वैसे ही वैसे ही ये जब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ने वाले होते हैं तो आपको बेसिक बेसिक चीजें पता होनी चाहिए, तभी जाके आधे घंटे तक मैंने बेसिक चीजें पढ़ाई हैं। वो क्यों पढ़ाई है? क्योंकि इनके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं भैया। करवाऊंगा आज क्वेश्चन, आपको लगेगा अरे सर ऐसे ही मजाक कर रहे हो, अरे नहीं करवाऊंगा आज क्वेश्चन, ठीक है। Next is straight line. Straight line क्या है? सीधी, ऐसे नजरों से रोशनी निकलती है ना, वो वाली, वो वाली, हाँ वैसे सीधी लाइन बेटा, उसको स्ट्रेट लाइन बोलते हैं। वाह, अगेन सर यही डेफिनेशन नहीं, ऐसा नहीं है। स्ट्रेट लाइन की देखो डेफिनेशन थोड़ी सी कंफ्यूजिंग लग सकती है बच्चों को, लेकिन ये कंफ्यूजिंग इसलिए लगती है क्योंकि आप लोकस के बारे में अभी पता नहीं है आपको। लोकस हम कब करेंगे? जब हम सर्कल की बात करेंगे तो हम लोकस की बात करेंगे। लोकस क्या होता है समझा देता हूं, आओ। मान लीजिए आप एक बहुत ही आ, हरियाली भरे या जैसे पहाड़ी रीजन जो होता है, ठीक है, पहाड़ी रीजन होता है, मान लो पहाड़ के ऊपर ग्रीनरी है, ठीक है, या एक बहुत बड़ा मैदान है जिसमें ग्रीनरी है, सिर्फ घास है, ग्रासलैंड है, ऐसे मान लीजिए आप, और आप क्या कर रहे हो, आप रेगुलरली एक रास्ते से ऐसे जा रहे हो, वहां जा रहे हो, और अपना आपका जैसे मान लो वहां पे फार्म हाउस है तो आप उसी रास्ते से जाते हो, वापिस उसी रास्ते से आ जाते हो, है ना, ठीक है सर। आप रेगुलरली ऐसा कर रहे हो, ठीक है, कर रहे हैं सर। अगर आप रेगुलरली ऐसा कर रहे हो तो वहां एक रास्ते पे एक पगडंडी जिसे कहते हैं वो बन जाएगी, है ना, या एक वहां पे अगर ग्रास होगी तो वो दब जाएगी, और वहां अगर आप ऊपर से देखोगे, ड्रोन शॉट लोगे तो आपको वो दिखेगा, है ना, हाँ कि सर ये रास्ता दिख रहा है, बिल्कुल। उसी रास्तों रास्ते को हम क्या बोलेंगे, आपका लोकस बोलेंगे, आपके फार्म हाउस जाने का लोकस वही है। उसी चीज को रिलेट करिए सर्कल के जैसे लोकस है, let us assume circle के लोकस से, मान लो एक पॉइंट है, उसको मैंने येलो कलर की इंक में डुबो लिया और उसको कहा, उसको कहा कि भैया बात सुनो आप, पॉइंट भाई साहब आप बात सुनिए कि आप एक फिक्स पॉइंट है, let us assume O is a fix point, fix point है, एक, एक फिक्स पॉइंट है, इस फिक्स पॉइंट से फिक्स्ड दूरी पे कहीं पे भी घूम ले। देखो ये वो है, मतलब छोड़ो मैं कुछ बताने वाला था, ठीक है पढ़ाई करते हैं। एक फिक्स पॉइंट है, उससे फिक्स दूरी पे कहीं पे भी घूम ले तो वो लोकस क्या, वो क्या करेगा, वो ऐसे ऐसे घूमेगा, इसके अलावा कहीं जा सकता है क्या वो? इस प्लेन की बात करें, प्लेन के बाहर नहीं आ सकता, तो वो ऐसे ऐसे घूमता रहेगा। जब वो ऐसे ऐसे घूमता रहेगा तो जो उसके ऊपर येलो इंक लगी हुई थी वो इस ब्लैक बोर्ड जो है, ब्लैक बोर्ड है, स्मार्ट बोर्ड जो है, उसी के ऊपर छप जाएगा और वो ऐसे ऐसे घूमता रहेगा। तो आपको जो दूर से दिखेगा वो ये शेप दिखेगी कुछ, बिल्कुल दिखेगी सर। अगर ये शेप दिख रही है आपको, इसको हम क्या बोलेंगे, उस पॉइंट का लोकस है। क्या है, उस पॉइंट का लोकस है। वैसे स्ट्रेट लाइन में भी ऐसा होता है कि एक पॉइंट को टू एंड फ्रो मूवमेंट करवाते रहिए, डायरेक्शन चेंज नहीं कर सकता वो, मतलब कि एंगल चेंज नहीं कर सकता, टू एंड फ्रो मूवमेंट कर रहा है तो उसी वो जो लोकस आ रहा है वो स्ट्रेट लाइन हो जाएगी। ठीक है सर, और भी मल्टीपल डेफिनेशंस है स्ट्रेट लाइन की, लेकिन अगर हम बात करें एक linear relationship between x and y, linear मतलब जिसकी डिग्री वन हो, between x and y which satisfy the coordinates of every point lying on that line is called as equation of straight line. क्या कहलाती है कि स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या है भैया? वो है कि एक linear relationship between x and y, जो कि जिसके, जिसके ऊपर अगर कोई पॉइंट लाई कर रहा है तो उसके कोऑर्डिनेट्स जो होंगे अगर उसमें पुट करें तो वो सेटिस्फाई कर देगा। ठीक है, ये बेसिक डेफिनेशन है, बेसिक से बेसिक डेफिनेशन, इससे ज्यादा कुछ नहीं हो सकती। जनरल इक्वेशन की अगर हम बात करें तो वो क्या हो जाएगी, a x plus b y plus c equal to zero, where a b c are constants. Mathematics में जनरली जो स्टार्टिंग के अल्फाबेट्स हैं उनको हम कॉन्स्टेंट्स कंसीडर करते हैं और जो लास्ट वाले हैं वो गुमशुदा हैं। एक्स जो है, मैं वेरिएबल एक्स की बात कर रहा हूं, आप जहां जा रहे हो वहां नहीं जाना है ना। एक्स जो है, दोबारा मैं बता रहा हूं कि आप जो जा रहे हो वहां नहीं जाना, एक्स की बात हो रही है, ये वाले एक्स की, ठीक है। एक्स कॉमा वाई, आप पता नहीं ये वाले एक्स के ले जाते हो है ना, नहीं ऐसे नहीं करना, हमें एक्स कॉमा वाई की बात करनी है। एक्स कॉमा वाई जेड ये जो होते हैं वो क्या होते हैं, वेरिएबल्स कंसीडर करते हैं मैथमेटिक्स में जल्दी जनरली। तो x and y are variables है। ये जनरल इक्वेशन है किसकी, स्ट्रेट लाइन की, जनरल फॉर्म है, ठीक है। अगर हम बेसिक नॉलेज आपको पता ही है, टेंथ क्लास में पढ़ के आते हो आप, equation of line parallel to y axis, कोई अगर वाई एक्सिस के पैरेलल लाइन ड्रॉ करनी है हमें, ये आपके एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस है, तो अगर ये लाइन की इक्वेशन लिखनी है वाई एक्सिस के पैरेलल तो आप कैसे लिखोगे, x equals to k, x equals to k, मतलब one two three four five, irrespective of the values of y, k will हमेशा, x will always be k, k हम x जो होगा हमेशा क्या रहेगा, k रहेगा सर जी। सिमिलरली अगर y एक्सिस की बात करें तो उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, x इक्वल्स टू जीरो।
सिमिलरली सर अगर बात करें line parallel to x axis, तो उसकी इक्वेशन कैसे आएगी? Y is equal to k type की, y equal to k type की। और x axis खुद की इक्वेशन क्या होगी? Y equal to zero. ये बेसिक नॉलेज है। अब आइए बढ़ते हैं किस पे, स्लोप की बात करते हैं। अब देखिए ध्यान से, यहां से आपके स्ट्रेट लाइन के क्वेश्चंस, स्ट्रेट लाइन की थ्योरी स्टार्ट होती है। थोड़ा टाइम लगाएंगे, थोड़ा वीडियो लंबा भी होगा, लेकिन हमें वो करना ही पड़ेगा, कोई इसका इलाज नहीं है, क्योंकि कॉनिक सेक्शन में पढ़ने की इतनी सारी चीजें हैं कि बंदा ऐसे परेशान होता है कि सर अरे सर क्या करें। लेकिन अगर मैं गारंटी लेता हूं, अगर आप एक बार पढ़ लेते हो, आप एनडीए का कोई सवाल उठा लीजिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कोई उठा लीजिएगा, आपसे वो सॉल्व हो जाएगा, ये गारंटी लेता हूं। एक बार पढ़ लीजिए, सॉल्व हो जाएगा। ठीक है सर। स्लोप की बात करते हैं। स्लोप ऑफ अ लाइन क्या होता है सर? अगर एक लाइन, कोई भी लाइन होगी, वो positive direction of x axis के साथ जो एंगल बना रही है, उसका नाम अगर थीटा रख दिया, क्या रख दिया? Theta, alpha beta gamma theta, है ना। अगर उसका नाम थीटा रख दिया तो जो मान लो ये ऐसे है, तो जो एंटी क्लॉकवाइज एंगल है उसको आपने नाम थीटा रख दिया। और अब अगर आप टेन थीटा की बात करोगे तो टेन थीटा को हम बोलेंगे स्लोप ऑफ द लाइन। क्या बोलेंगे बेटा? स्लोप ऑफ द लाइन। किसकी बात हो रही है? टेन थीटा की बात हो रही है। ठीक है sir. If a line makes an angle theta with the positive direction of x-axis, positive direction of x-axis in the anti-clockwise direction, कौन सी डायरेक्शन? एंटी-क्लॉकवाइज डायरेक्शन की बात हो रही है। From x-axis to the line, then its slope is m, which is equals to tan theta. क्या नाम रखा है इसका? M नाम रख दिया, which is tan theta. ठीक है सर, ठीक है सर, बिल्कुल सही बात है सर। मैंने क्या कहा था जब आपको मैं स्टार्टिंग में बताया था ना कि एक स्लोप के ऊपर एक क्वेश्चन पूछूंगा एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पे, अभी पूछूंगा, आप देखना ध्यान से। जैसे अगर थीटा 90 डिग्री हो गया तो tan 90 डिग्री हो गया, और tan 90 डिग्री क्या होता है? बच्चे बोलते हैं इंफिनिटी, नहीं, tan 90 degree is not defined. क्या होता है? Not defined. तो we can say slope does not exist in this case and line is parallel to y axis. Line is parallel to y axis, मतलब वर्टिकल लाइन आ जाएगी। स्लोप कितना हो जाएगा? 90 डिग्री हो जाएगा। स्लोप नहीं, सॉरी, एंगल कितना हो जाएगा? 90 डिग्री हो जाएगा। तो स्लोप डिफाइंड नहीं होगा। उस केस में हम क्या बोलते हैं कि वर्टिकल लाइन बनेगी पैरेलल टू वाई एक्सिस। और अगर थीटा शून्य डिग्री हो गया तो लाइन कैसी हो जाएगी बेटा, line parallel to X axis हो जाएगी, और कुछ नहीं है क्योंकि टेन थीटा भी उस केस में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। टेन थीटा भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है सर, अब देखिए ध्यान से, आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, that is angle between two lines. क्या बेटा, एंगल बिटवीन, अरे angle between two lines, angle between two lines. तो इसको ले जाते हैं यहां, थोड़ा छोटा किया और इसको ले गए यहां। आइए समझते हैं किस चीज की बात हो रही है कि अगर मान लीजिए यह आपके एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हो गए, ठीक है सर। अब एक स्ट्रेट लाइन आपने यहां ड्रॉ कर दी ऐसे, let us assume this is a straight line, एक स्ट्रेट लाइन यहां पे है ऐसे, ठीक है सर। तो देखिए ध्यान से, हम बात कर रहे हैं ये एंगल मान लीजिए थीटा वन है, ये एंगल दूसरा होगा जो थीटा टू हो गया, और इन दोनों के एंगल बीच में एंगल थीटा है, हमें थीटा की वैल्यू निकालनी है, हमें थीटा का रिलेशन निकालना है। ठीक है सर, क्या मैं बोल सकता हूं ए बी सी जो है एक ट्रायंगल बनेगा और थीटा टू जो है एक्सटीरियर एंगल होगा, तो कहना इसे theta two is equal to theta one plus theta, है ना। Exterior angle is equal to the sum of opposite interior angles, बिल्कुल सही बात है सर। तो थीटा किसके बराबर हुआ, theta two minus theta one, किसके बराबर हुआ भैया, theta two minus theta one. अगर ऐसा है तो we can say tan theta will be equal to tan of theta two minus theta one. बिल्कुल सही बात है। क्यों सर, क्यों? क्योंकि हम स्लोप्स की बात कर रहे हैं ना बेटा, तो tan theta one tan theta two slopes आ जाएंगे। ठीक है सर, अगर हमें ट्रिग्नोमेट्री अच्छे से आती है तो tan theta one minus theta two या theta two minus theta one की वैल्यू हम इजिली निकाल सकते हैं। तो कहना इसे, कहना इसे ये हो जाएगा sir tan A minus B, that is tan A minus tan B upon one plus tan A tan B. बिल्कुल सही बात है सर। ये क्या हो गया, टेन थीटा हो गया। हाँ जी हुआ ना ये, बिल्कुल हुआ सर। तो कहना इसे टेन थीटा टू को आप लिख दो M two sir. M two मतलब, एम टू मतलब एम टू, एम टू मतलब slope of the line two, और एम वन क्या हो गया, slope of the line one. M one की वैल्यू टेन थीटा वन के बराबर है, एम टू की वैल्यू टेन थीटा टू के बराबर है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है सर, तो ये क्या आएगा बेटा, M two minus M one upon one plus M one M two, ठीक है, टेन थीटा हो गया। लेकिन सर एक बात तो बताओ, ये जो दो लाइंस आपने बनाई थी, ये जो दो लाइंस आपने, एक ये रही लाइन, एक ये रही लाइन, है ना, ये दोनों लाइन के बीच में एंगल थीटा है, आपको कैसे पता लगा? मैं तो ये एंगल भी बात कर सकता हूं, नहीं ये वाला क्यों सर, ये तो थीटा ही होगा, ये वाला एंगल भी बात कर सकता हूं, बिल्कुल आप बात कर सकते हो। आप ये वाला जो एंगल होगा वो कितना हो जाएगा, 180 माइनस थीटा, यही तो होगा, स्ट्रेट लाइन है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 180 माइनस थीटा। अगर इस चीज की बात करें हम, रुको इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर लेते हैं बेटा, चलो भाई साहब इधर आ जाओ, छोटा करना है क्या, चलो थोड़ा छोटा हो जाओ, ठीक है सर, दिख रहा है, हाँ सर दिख रहा है, साफ साफ सब कुछ दिख रहा है, ठीक है। मैं क्या कह रहा था, 180 माइनस थीटा, अगर आप tan 180 डिग्री माइनस थीटा की बात कर रहे हो, tan of 180 माइनस थीटा, कौन सा quadrant sir, second quadrant. Add sugar to coffee about x axis, तो चेंज तो नहीं होगा सर, ये माइनस टेन थीटा आ जाएगा और कुछ नहीं होगा, माइनस टेन थीटा आ जाएगा सर और कुछ नहीं होगा, और टेन थीटा की वैल्यू तो ये है, तो यहां से इस केस में टेन थीटा क्या आ जाएगा, minus of M two minus M one upon one plus M one M two. तो इन दोनों रिजल्ट्स को कंबाइन करके अगर मैं लिखना चाहूं तो मैं क्या लिखूंगा, एंगल बिटवीन टू लाइंस अगर थीटा है तो you can say that will be M one minus M two upon one plus M one M two. अब ये मत बोलना कि सर आपने M one minus M two क्यों लिख दिया, M two minus M one, अरे बात एक ही है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मॉडुलस लगा दिया है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो टेन थीटा क्या होगा, M one minus M two upon one plus M one M two. ठीक है सर, ठीक है सर, आप कहते हो तो मान लेते हैं सर, मानना ही पड़ेगा, और कोई सोल्यूशन है? <laughs> हाँ सर है, है सर। यहां से अगर एंगल की बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, tan inverse of M one minus M two upon one plus M one M two. ठीक है सर, तो अगर हम बात करें एंगल क्या आया, angle theta will be equal to tan inverse of M one minus M two upon one plus M one M two, है ना। ठीक है सर, ये आ गया। अब देखो ध्यान से, अभी आपने क्या लिखा था, आपने ये लिखा था ना, tan theta is equal to M one minus M two upon one plus M one M two. Theta क्या है, दो लाइंस के बीच में एंगल है। अगर मान लो थीटा जीरो डिग्री होता है, थीटा जीरो डिग्री होता है, इसका मतलब क्या आया, दोनों लाइंस के बीच में एंगल कितना आया, शून्य आया। तो लाइंस क्या होंगी, पैरेलल हो जाएंगी। लाइंस क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। थीटा जीरो, टेन जीरो हो जाएगा जीरो, राइट हैंड साइड जीरो होनी चाहिए, तो M one minus M two की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। This implies that M one will be equal to M two, M one will be equal to M two sir. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सर। अगर ऐसी बात हो रही है सर तो लाइंस क्या होगी इस केस में, लाइंस आर पैरेलल या फिर कोइंसिडेंट, एक ही बात है, है ना, एक ही। कैसे सर कोइंसिडेंट, कोइंसिडेंट, अरे पैरेलल की केस की बात कर रहा हूं मैं, लाइंस क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। अब देखो ध्यान से, थीटा इक्वल टू 90 डिग्री हुआ, अगर थीटा इक्वल टू 90 डिग्री हुआ तो लेफ्ट हैंड साइड क्या हुई, नॉट डिफाइंड हुई, तो राइट हैंड साइड भी नॉट डिफाइंड होनी चाहिए। Right hand side not defined कब होगी, जब डिनोमिनेटर इसका क्या हो जाएगा, जीरो की तरफ जा रहा होगा, जीरो जा रहा होगा, तो you can say M one plus M one M two, one plus M one M two की वैल्यू शून्य हो गई, तो एम वन एम टू की value minus one, product of the two slopes minus one हो गया, तो we can say lines are, इसमें हम क्या बोलते हैं, lines are perpendicular, lines are perpendicular. चलो यहीं से अब वो क्वेश्चन की बात करते हैं जो मैं आपको काफी देर से कह रहा था। दो स्टेटमेंट लिख रहा हूं, देखिए ध्यान से, स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट्स, स्टेटमेंट्स देखिए ध्यान से। First, if two lines are perpendicular, lines are perpendicular, then product of their slopes, product of their slopes is minus one. एक स्टेटमेंट तो ये हो गई। दूसरी स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, दूसरी स्टेटमेंट है सर कि if product of, product of slopes of two lines, slopes of two lines is minus one, then lines are perpendicular, then lines are perpendicular. अब आपको क्या बताना है सर कि क्या पहली स्टेटमेंट ट्रू है, क्या पहली स्टेटमेंट फॉल्स है, क्या पहली statement may be true may be, क्या पहली स्टेटमेंट ऑलवेज ट्रू है, क्या पहली स्टेटमेंट ऑलवेज फॉल्स है, क्या सेकंड स्टेटमेंट ऑलवेज ट्रू है, क्या सेकंड स्टेटमेंट ऑलवेज फॉल्स है। सर ये आपको इतनी चीज बतानी है और कुछ नहीं। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन, प्यारा सा क्वेश्चन है, प्लीज इसको प्लीज बताइए, प्लीज बताएं, और कितने रिक्वेस्ट करें, चलो है ना। तो ये आपको बताना है बेटा क्वेश्चन कि स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन, इसका नाम क्या है, स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन, और बताओ। ठीक है सर, जो बच्चे पढ़ने वाले होते हैं उनका पता लग जाता है कि वो देखो 50 मिनट होने वाले हैं, लेकिन फिर भी आप आ, बड़े ध्यान के साथ देख रहे हो, इसका मतलब है कि आपको जीवन में आगे बढ़ने की आ, आपको मन करता है कि हाँ मैं सक्सेस की सीढ़ियां चढ़ूं। तो ये अभी जो कर रहे हो आप, ये बहुत सही कर रहे हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, बाकी लोग मजे कर रहे हैं, आईपीएल देख रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, है ना, लेकिन आप पढ़ाई कर रहे हो, अरे सर स्कोर याद आ गया, नहीं नहीं ऐसे नहीं, स्कोर नहीं देखना। अभी आप अपने आप को मजबूर करोगे पढ़ाई पे, आप मजे के साथ पढ़ोगे तभी जाके। देखो कोई कोई चीज होती है ना जो आप फोर्सफुली करते हो वो ज्यादा दिन टिकती नहीं है। अपने मन की करो, ऐसा नहीं कि मन कर रहा है घूमने चले जाते हैं पेपर के टाइम, नहीं, गलत है वो, वैसा मन करना नहीं चाहिए। अपने इंद्रियों पे कंट्रोल होना चाहिए दोस्तों, है ना, तभी जाके आप महान बनोगे, तभी जाके आप बड़े इंसान बनोगे। अदरवाइज तो फिर आप भी भीड़ भाड़ का इलाका बनते, भीड़ भाड़ में एरिया में जाके उस भीड़ का पार्ट बन जाओगे, वो मत बनिएगा। बस और कुछ भी करिए लाइफ में, कुछ भी करिए, लेकिन भीड़ का पार्ट मत बन जाइएगा। ठीक है सर, सर आपने कहा हम वादा करते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोग मुझे बताओगे। हमने दो चीजें यहाँ पे सीख ली, थीटा 90 डिग्री, अगर दोनों एंगल्स के लाइंस के बीच में एंगल 90 डिग्री है तो एंगल क्या, लाइंस क्या होंगी, परपेंडिकुलर हो जाएंगी। लाइंस क्या हो जाएंगी, परपेंडिकुलर हो जाएंगी। वो कब होगा, m1 m2 minus one हो जाए। और दूसरा चीज क्या है, m1 m2 के बराबर हो गया तो लाइंस क्या होंगी, पैरेलल हो जाएंगी। ठीक है बेटा, चलिए अब बात करते हैं equation, standard form of equation of lines. अब देखिए ध्यान से, सबसे पहला है पॉइंट स्लोप फॉर्म। सबसे पहला कौन सा है, पॉइंट स्लोप फॉर्म। अच्छा, इससे पहले एक छोटी सी चीज देखिए ध्यान से। अगर मान लीजिए आपकी एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है बेटा, और एक लाइन ड्रॉ की है आपने, एक लाइन ड्रॉ की है, लेट अस अज्यूम ऐसी कोई लाइन है, पिंकी लाइन, पिंकी है ये, है ना, पिंकी लाइन। तो पिंकी लाइन का स्लोप क्या होगा, अगर पिंकी लाइन के ऊपर दो पॉइंट लाई कर रहे हैं, let us assume x1 comma y1 और एक पॉइंट है let us assume x2 comma y2, ये दो पॉइंट लाई कर रहे हैं, तो कैन आई से कि जो पिंकी लाइन है सर, पिंकी लाइन को थोड़ा एक्सटेंड करें, सर नाम भी बड़ा प्यारा सा है ना, पिंकी लाइन जो है ये अगर एंगल थीटा बना रही है पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ एंगल थीटा, स्लोप क्या हो जाएगा, टेन थीटा हो जाएगा। बेसिकली आप पूछ रहे हो सर स्लोप जो है कि टेन थीटा की वैल्यू पूछ रहे हो, है ना, हाँ बिल्कुल टेन थीटा की वैल्यू पूछ रहे हो। तो कैन आई से अगर ऐसे आप एक ट्रायंगल फॉर्म करते हो तो अगर ये एंगल थीटा है, ये लाइन इसके पैरेलल है, तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा। और अब ट्रायंगल में आपको ये साइड पता है, कैसे सर, ये पूरा y1 है, ये पूरा, ये इतना y2 है, तो ये y1 माइनस वाई टू आ गया। हाँ सर, ये यहां तक x1 है, यहां तक देखो ध्यान से, ये x1 है, ये आपका सॉरी यहां तक x2 है, तो कहना इसे ये x1 माइनस एक्स टू है। और टेन थीटा क्या होता है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, है ना, Pandit Badri Prasad perpendicular upon base, तो we can say y1 minus y two upon x1 minus x2, और you can say y2 minus y1 upon x2 minus x1, है ना, टेन थीटा यही होगा।
बिल्कुल सही बात है सर, ये टेन थीटा है तो इस चीज को हम क्या बोल सकते हैं कि सर ये स्लोप भी तो है, y की वैल्यू क्या, टेन थीटा की वैल्यू क्या है, m है, m की, m क्या क्या होता है सर, स्लोप होता है। तो स्लोप की वैल्यू हमें याद रह जाएगी, अगर दो पॉइंट्स हमें नॉन है x1 y1 x2 y2, तो स्लोप क्या होगा, y2 minus y1 upon x2 minus x1। ठीक है सर, ये क्या है, स्लोप है, किसका, पिंकी का स्लोप। पिंकी लाइन जो है बेटा, उस लाइन का स्लोप कितना है, y2 minus y1 upon x2 minus x1। Okay बच्चा पार्टी, ओके बच्चा पार्टी, डन। नेक्स्ट देखिएगा ध्यान से, अब हम बात करते हैं पॉइंट स्लोप फॉर्म की। पॉइंट स्लोप फॉर्म, ये देखो, ये जो थ्योरी पोर्शन है यहां से जो आ रहा है, ये क्वेश्चंस की तरह ट्रीट करिएगा, आपको ये क्वेश्चंस की तरह अज्यूम करना है और फिर सॉल्व करना है कि आपको एक पॉइंट पता है, let us assume आपको एक पॉइंट पता है x1 y1 line के ऊपर, एंड आपको स्लोप भी पता है, let us assume m की वैल्यू भी पता है। You need to write a linear relationship between x and y involving these two, these three, और you can say point and the slope in it. Simple बात। तो देखिए ध्यान से, मान लो इस लाइन की इक्वेशन लिखनी है जिसके ऊपर एक पॉइंट है x1, y1 और एक पॉइंट अननोन पॉइंट मान लिया आपने x, y, तो ऑब्वियस सी बात है x, y के अंदर रिलेशन निकालना है। हाँ सर, और इस लाइन का स्लोप कितना है, स्लोप है m, तो can I से m will be equal to y minus y one upon x minus x one. हाँ सर बिल्कुल, ये स्लोप होगा, इसी में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहां से आएगा y minus y one is equal to m times x minus x one, है ना, बिल्कुल सही बात है सर। तो कैन आई से ये जो फॉर्म आई, इसी फॉर्म को हम कहते हैं पॉइंट स्लोप फॉर्म। X और y में एक रिलेशन आ गया, लीनियर रिलेशन है x1, y1 और m को इन्वॉल्व करते हुए, तो this is known as, this is known as point slope form. क्या कहलाते हैं इसको, इसको बोलते हैं point slope form, point slope form. अब इसके इर्द गिर्द ही दुनिया घूमेगी, लाइन की इक्वेशन जो बाकी है इसके इर्द गिर्द ही घूमेगी और कुछ नहीं होने वाला। सेकंड फॉर्म है टू पॉइंट फॉर्म। आइए टू पॉइंट फॉर्म लिखते हैं, two point form, two point form, forum हो गया। तो हम क्या करेंगे, दोबारा लिखेंगे और टू पॉइंट फॉर्म।
ये आपके सेकंड है। टू पॉइंट फॉर्म का मतलब क्या हुआ सर? टू पॉइंट फॉर्म का मतलब हुआ कि आपको दो पॉइंट नॉन है, x one y one known है, x two y two known है। तो क्या करूं सर? अरे एक अननोन पॉइंट और मान लीजिए, x one x comma y मान लीजिए। क्या मैं ये बोल सकता हूं, क्या मैं ये बोल सकता हूं कि x two y two minus y one upon x two minus x one जो होगा वही वैल्यू होगी आपकी y minus y one upon x minus x one की। ऐसा क्यों हो रहा है सर? ऐसा इसलिए हो रहा है दोस्तों बिकॉज ये भी आपका स्लोप रिप्रेजेंट कर रहा है और ये भी आपका स्लोप रिप्रेजेंट कर रहा है, एक वेरिएबल के फॉर्म में, एक नॉन के फॉर्म में। ये जो चीज है ये नॉन है क्योंकि पॉइंट्स नॉन है, तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, यहां से लिखता हूं y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one. तो this is two point form, nothing else. जो आपको निकालना था वही है सर। ये ये क्या है? टू पॉइंट फॉर्म है। ये क्या है? टू पॉइंट फॉर्म है। This is known as two point form. जब दो पॉइंट पता है तो स्लोप पता है, उसी इक्वेशन में आपने स्लोप लिख देते पिछले वाले में तो काम बन जाता आपका। वही तो किया है। यहाँ पे क्या था? एम था, और तो कुछ नहीं था ना। यहाँ एम था तो एम की वैल्यू कैसे निकालते? दो पॉइंट पता है, स्लोप पता लग गया, सिंपल। नेक्स्ट देखिए ध्यान से, slope intercept intercept form. Third क्या है बेटा? Slope intercept form. Slope intercept form. देखिए ध्यान से, इंटरसेप्ट क्या होता है? अगर मान लो एक लाइन सेगमेंट है, एक लाइन सेगमेंट है, वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को कट करते हुए जा रही है, तो ये जो डिस्टेंस है इसको हम बोलेंगे एक्स इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट मतलब जो पार्ट कट करके जा रहा है, और ये कितना आ गया आपका? Y intercept, Y intercept. अब ये क्या कह रहा है? स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, मतलब कि आपको एम पता है और एक let us assume y intercept आपका कितना है बेटा? वाई इंटरसेप्ट है, let us assume c। Y intercept कितना है? सी है, मतलब ये वैल्यू सी है, तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स कितने आए सर? इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हो गए जीरो कॉमा सी। क्यों? क्योंकि वाई एक्सिस के ऊपर पॉइंट है तो एक्स एक्सिस तो जीरो होना ही था। हाँ सर बिल्कुल होना था, हाँ सर बिल्कुल होना था। क्या आपको एक पॉइंट पता है? पता है सर। क्या आपको स्लोप पता है? पता है सर। पॉइंट स्लोप फॉर्म से लिख दूं? हाँ सर। तो देखिए ध्यान से, y minus y one c point is equal to m times x minus x one, x minus x, यही तो पॉइंट स्लोप फॉर्म थी, बिल्कुल सही बात है सर। तो यहां से y minus c is equal to m x हो गया, तो y is equal to m x plus c, this is known as point intercept, sorry slope intercept form. कौन सी फॉर्म? वो ऊपर लिखी हुई सर, स्लोप भी पता हो इंटरसेप्ट भी पता हो, तो slope intercept form, slope intercept form. ठीक है सर, ठीक है सर, ओके सर, तीन फॉर्म आपने करवा दी। लास्ट इज इंटरसेप्ट फॉर्म। मान लो इंटरसेप्ट फॉर्म की बात कर रहे हैं वो, इंटरसेप्ट फॉर्म का मतलब क्या है? इंटरसेप्ट फॉर्म का मतलब क्या है सर कि अगर मान लो फोर्थ कौन सी है बेटा, इंटरसेप्ट फॉर्म, इंटरसेप्ट फॉर्म। देखिए ध्यान से, इंटरसेप्ट फॉर्म का मतलब क्या हुआ कि आपको इंटरसेप्ट पता है, मतलब कि ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हो गई आपकी, लेट अस अज्यूम, और इस लाइन के ऊपर आपको क्या पता है दोस्तों? सर हमें पता है इंटरसेप्ट का पता है भैया, अरे हाँ भैया बोलो, हाँ सर इंटरसेप्ट पता है, बोले कैसे सर, घर वाले आ जाएंगे कहेंगे पागल हो गए हो क्या, फोन में देखते देखते चिल्ला रहे हो, है ना, और फोन को ऐसे ऐसे बार बार ऐसे ऐसे क्यों कर रहे हो, अरे हमारा मास्टर बहुत चिल्लावा है, मारो मास्टर मारो कान खा जावे, है ना। मैं राजस्थान आदमी हूं, हमारे थोड़े से गले जो है, आवाज जो है थोड़ी भारी है पहले ही, और फिर हम जोर से भी बोलते हैं तो फिर क्योंकि आपको पढ़ाते पढ़ाते इतने हम एक्साइटेड हो जाते हैं कि अरे पूरा दम लगा के बच्चों के साथ पूरा मेहनत करें हम भी, तभी तो मजा आता है ना, नहीं तो ऐसे तो आऊं मैं, हाँ लिखो intercept form x upon a plus y upon b equal to one, है ना, चलो हो गया, आगे चले, ऐसा नहीं, मजा नहीं आएगा दोस्तों। Let us assume we have x intercept as a और y intercept as b, y intercept as b कितना दे रखा है बेटा, b दे रखा है, तो ये पॉइंट कितना हो जाएगा दोस्तों, a कोमा जीरो, ये पॉइंट कितना हो जाएगा दोस्तों, जीरो कोमा बी। अगर आपको पॉइंट पता है और अगर आपको दो पॉइंट पता है, टू पॉइंट फॉर्म से इक्वेशन लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो आप बोल सकते हो y minus y one is equal to, देखो पहले स्लोप लिख लेते हैं, ये आप y two minus x two comma y two मान लो, तो y two minus y one upon x two minus x one, है ना, यही तो होगा जीरो माइनस ए। ये आपका क्या हो गया बेटा, स्लोप हो गया। तो you can say y minus y one y minus y one zero है इज इक्वल्स टू m ये रहा b upon minus a times x minus x one, x one कितना बेटा a हो जाएगा। ठीक है सर, तो ये कितना आया, कैन आई से y is equals to minus b upon a times x minus a, बिल्कुल सही बात है सर। तो can I से a y plus b x is equals to a b, बिल्कुल सही बात है। ए बी से डिवाइड करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, x upon a plus y upon b equal to one. This is known as intercept form. X upon a, x upon x का इंटरसेप्ट, y upon y का intercept equal to unity, that is, बोलो हाँ सर जी वन होगा, वन है ना, वन हो जाएगा sir. This is known as x intercept form. तो चार फॉर्म हमने की, कौन कौन सी, पॉइंट स्लोप फॉर्म, ठीक है, देन टू पॉइंट फॉर्म, ठीक है सर, फिर slope intercept form y equal to m x plus c वाली, और फोर्थ है intercept form x upon x intercept plus y upon y intercept equal to one sir. चलिए नेक्स्ट देखिएगा ध्यान से, जो जनरल फॉर्म है, अब देखो ध्यान से, ये जनरल फॉर्म आपकी a x plus b y plus c equal to zero, तो यहां से b y is equal to minus a x minus c, बिल्कुल सही बात है सर। तो y क्या आ गया बेटा, minus a upon b times x minus c, है ना। और ये तो सर रिलेटेड रिलेट कर सकते हैं हम किससे, y equal to m x plus c से, बिल्कुल सही बात है सर। M जो होगा वो क्या हो जाएगा, स्लोप हो जाएगा, तो कहना इसे स्लोप कितना हो गया, माइनस ए अपॉन बी, अच्छा c अपॉन बी भी तो आएगा, हाँ c अपॉन बी दोनों से डिवाइड होगा। Intercept on x axis, intercept on y axis, कुछ गलत लिख दिया क्या, नहीं सही लिखा है, intercept on x axis, intercept on y axis, और इसको नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट करना है, सी राइट हैंड साइड लेके आके under root of a square plus b square से डिवाइड कर दो, और कुछ नहीं। ठीक है सर, ये बेसिक सी चीज है जो आपके काम की नहीं है, और कुछ बेसिक सी चीज है। ठीक है सर, नेक्स्ट देखिए ध्यान से, कंडीशन फॉर पैरेलल लाइंस पहले ही कर चुके हैं हम। अगर दो लाइंस दे रखी हैं आपको, a one x plus b one y plus c one equal to zero, a two x plus b two y plus c two equal to zero, तो आपने ये तो पढ़ा ही हुआ है, a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two. ये कंडीशन कब होती है, कोइंसिडेंट लाइंस की, not equal to c one upon c two parallel lines की। और अगर हम बात करें इंटरसेक्टिंग की, तो a one upon a two is not equal to b one upon b two, ये इक्वेशन तो आपने पढ़ी हुई है। लेकिन अगर आप अब स्लोप की बात कर रहे हो, तो अगर लाइंस पैरेलल हैं तो m one equal to m two, और स्लोप क्या होता है, स्लोप अभी हमने देखा sir minus a upon b, तो कैन आई से minus a one upon b one is equal to minus a two upon b two, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो a one b two लिख सकते हो A one B two minus A two B one is not is equal to zero हो जाएगा और कुछ नहीं। ठीक है सर, हाँ। नेक्स्ट देखिए ध्यान से, अगर परपेंडिकुलर है तो you can say M one M two की वैल्यू कितनी होती है sir, minus one, M one की value minus A one upon B one, M two की value minus A two upon B two, तो कहना इसे A one A two is plus B one B two equal to शून्य। ठीक है सर, और कोइंसिडेंट का केस आपको पता ही है, तीनों केस हमने यहाँ पे करवा दिए। अब जल्दी जल्दी चीजें हो जाएंगी। Equation of line parallel to and perpendicular to a given line. मान लो एक लाइन है a x plus b y plus c equal to zero, उसके पैरेलल लाइन लिखनी है तो कुछ नहीं, इस c में चेंज होगा, you can say the line will be equal to a x plus b y plus कोई लैम्डा लिख दिया बेटा constant equal to zero. Parallel line में स्लोप सेम रह गया, सिर्फ जो c जो वैल्यू है कांस्टेंट वैल्यू है वो चेंज करते जाओगे तो एक लाइन के पैरेलल लाइंस आती रहेंगी, है ना, एक लाइन के पैरेलल लाइंस आती रहेंगी। बिल्कुल सही बात है सर। और अगर परपेंडिकुलर लिखना है तो आपको पता है इस लाइन का स्लोप कितना हो गया बेटा, इस लाइन का स्लोप हो गया माइनस ए अपॉन बी, तो दूसरी लाइन का स्लोप क्या होगा, बी अपॉन ए हो जाएगा। वहां से अगर इक्वेशन लिखोगे तो क्या आएगी बेटा, b x minus a y plus कोई कांस्टेंट के इक्वल टू जीरो। ये दोनों इक्वेशन जो है लाइन परपेंडिकुलर और पैरेलल के, इनफैक्ट पैरेलल और परपेंडिकुलर लाइन की इक्वेशन हो गई। ठीक है, हाँ सर। लैम्डा और के कैसे निकालोगे, क्वेश्चन में कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन दे रखी होगी कि पांच यूनिट दूर है, ये है, वो है, फलाना है, ढिमकाना है, तो आप उसकी हेल्प से आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। Length of perpendicular P from this point on the line, मतलब देखो ध्यान से, मान लो ये लाइन जो है ना a x plus b y plus c ऐसे, ये लाइन जो है, इस लाइन की इक्वेशन क्या है sir, a x plus b y plus कोई c equal to zero, c equal to zero. ठीक है सर। <clears throat> मान लो एक पॉइंट है P यहां पे sir, x one comma y one, उस पॉइंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस मतलब P ये वैल्यू है, इस P की वैल्यू निकालनी है तो इस ये जो ट्रायंगल बनाना बेटा ये कैसे आता है वो समझा रहा हूं। ये ट्रायंगल जो बना इसका एरिया आप दो तरीके से लिख सकते हो। कैसे, एक तो आपको ये वाला पॉइंट पता है, ये वाला पॉइंट पता है, ये वाला पॉइंट पता है, three vertices are known, area of triangle आ जाएगा। सर ये पॉइंट कैसे पता, ये कैसे पता, अरे ये वो वाला पॉइंट है जहां y शून्य होगा, ये वो वाला पॉइंट है जहां x शून्य होगा, ये पता ही है। तो तीनों पॉइंट पता है, वर्टिसेस तीनों पता है, एरिया निकाल सकते हो, हाँ सर निकाल सकते हैं, क्यों नहीं। अगर ये दोनों कोऑर्डिनेट्स पता है तो ये डिस्टेंस भी तो पता है, बेस पता है, हाइट P है। तो अगर आप ऐसा करते हो तो P पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या आते हैं, a x one plus p y one plus c upon under root of a square plus b square, where x one comma y one जो है that is the coordinates of the point, जो भी पॉइंट था जिससे डिस्टेंस निकालना था उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स। क्या करना है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स इस लाइन में लिखने हैं, ठीक है सर। ऑब्वियसली बात है ये जीरो के बराबर तो नहीं होगा, जीरो के बराबर हो गया तो मतलब ये पॉइंट इसी के ऊपर लाई कर रहे हैं, डिस्टेंस जीरो हो गया है ना। अगर ऊपर नहीं है तो कोई ना कोई डिस्टेंस आएगा, बिल्कुल सही बात है। तो सर वो पॉइंट आपने इसके अंदर पुट कर दिए, कर दिए सर, और upon under root of a square plus b square कर दोगे तो ये जो डिस्टेंस आ जाएगा वो क्या होगा, perpendicular distance of point P from any line. ठीक है सर जी, क्वेश्चन करेंगे इसके ऊपर। आगे देखिए ध्यान से, distance between two parallel lines कैसे करेंगे बेटा, देखो ध्यान से। मान लीजिए दो लाइन है, पैरेलल लाइंस है तो स्लोप तो सेम हो गया, a x plus b y plus कोई constant c one equal to zero, और दूसरी लाइन जो है sir a x plus b y plus कोई constant c two equal to zero. ठीक है सर, मान लो इस इस लाइन के ऊपर कोई पॉइंट है x one comma y one, तो जो इस लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा इस पॉइंट का, इस लाइन का, वही तो इन दोनों लाइन के बीच में डिस्टेंस होगा, बिल्कुल। अब इस पॉइंट का इस लाइन से डिस्टेंस कितना होगा, can I say a x one plus b y one plus c two upon under root of a square plus b square, यही तो डिस्टेंस होगा सर। हाँ बिल्कुल होगा बेटा, बिल्कुल होगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सर ये जो पॉइंट है वो इसके अंदर लाई भी तो कर रहा है, इसके ऊपर लाई भी तो कर रहा है इस वाली लाइन को, तो सेटिस्फाई भी करेगा, करेगा बिल्कुल। अगर ये सेटिस्फाई करेगा तो a x one plus b y one plus c one की वैल्यू शून्य हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी सर। सी वन उधर जाएगा तो कहना इसे माइनस सी वन हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा सर। ये जो a x one plus b y one है ये यहां लिखा हुआ है, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, माइनस सी वन, पुट कर दो, वैल्यू आ गई c one minus c two upon under root of a square plus b square. अब बच्चे बोलते हैं सर यहां तो आपने c two minus c one लिखा दिया, यहां c one minus c two. अरे बाहर मॉडुलस भी लगे हुए हैं, जब आपके डंडे पड़ेंगे तो आप पढ़ाई करते हो, वही यहां डंडे पड़ते हैं तो ये वैल्यू पॉजिटिव हो जाती है, नॉन नेगेटिव हो जाती है और आंसर सही आ जाता है। ठीक है sir. Next is area of parallelogram formed by the lines y equal to mx m1x plus c1 m1x plus c2 और m2x plus कोई d1 m2x plus d2। मतलब कि दो लाइंस पैरेलल ऐसे हैं, दो लाइंस ऐसे पैरेलल हैं। तो अगर ऐसा हो रहा है तो उनके बीच में डिस्टेंस जो होता है, वैसे अगर परपेंडिकुलर्स होते हैं तो P1 P2 upon sine theta होता है, है ना। ये एंगल थीटा, ये P1, ये P2 है ना, तो we can say P1 P2 upon sine theta होता है, P1 P2 upon sine theta. लेकिन चलो अगर आपको ऐसे लाइंस की इक्वेशन दे रखी है तो you can directly say it will be C1 minus C2 into D1 minus D2 upon M1 minus M2। Slopes हैं M1 M2, C1 C2 और D1 D2 क्या है, कांस्टेंट जो वैल्यूज है वो है। तो ये याद रखिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया था एक बार, तो इसलिए मैंने आपको लिखवा के दे दिया है। सर और कितनी थ्योरी है? थोड़ी सी और है और कुछ नहीं है, थोड़ी सी और है और कुछ नहीं है, खत्म होने वाली है। इसके बाद बस एक दो स्लाइड और है, उसके बाद हम सिर्फ क्वेश्चंस पे करेंगे। देखो इतनी है, ये तो आपके काम की नहीं है, बस ये इसके बाद एक दो कंसेप्ट और है। चलिए दोस्तों, तो आइए position of two lines with respect to a given line. देखिए ध्यान से, अगर कोई लाइन है a x plus b y plus c equal to zero, अगर कोई पॉइंट इसके ऊपर लाई करेगा तो तो ये इक्वालिटी को होल्ड करेगा। मतलब सर, मतलब अगर पॉइंट यहां पे लाई कर रहा है एक्स वन वाई वन, यहां लाई कर रहा है, तो इसका मतलब तो होगा a x one plus b y one plus c equal to zero होगा सर। बिल्कुल होना चाहिए, ये तो होना चाहिए, तो सत्य वचन है जी। क्या है? सत्य वचन है सर। अगर ऐसा हो रहा है तो you can say, अब सर अगर पॉइंट ऊपर लाइन नहीं करेगा तो क्या होगा बताओ भाई, तो क्या होगा बेटा? मान लो यहां पे पॉइंट लाई कर रहा है x two comma y two, यहां पॉइंट लाई कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है वो जीरो के बराबर तो नहीं होने वाला, नहीं होने वाला ना। अरे बताओ भैया होने वाला क्या? नहीं होने वाला सर। तो we can say a x two plus b y two plus c not equal to zero. Not equal to zero मतलब या तो ग्रेटर देन जीरो या फिर लेस देन जीरो, बिल्कुल सही बात। तो अगर पॉइंट इस साइड है, let us assume इस साइड वो पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है, तो अगर इस साइड होता तो नेगेटिव वैल्यू देता, अगर इस साइड पॉजिटिव दे रहा है तो इस side negative value. Positive negative क्या कर रहे हो सर? अरे आप सोचो, एक कोई लाइन है ऐसे कार्टेशियन सिस्टम एक लाइन है, इसके ऊपर जीरो देगा, यहां पॉजिटिव देगा तो यहां नेगेटिव देगा, यहां नेगेटिव देगा तो यहां पॉजिटिव देगा, डिपेंड करता है लाइन के ऊपर, है ना। हाँ सर बिल्कुल सही बात है। वही चीज मैं कह रहा हूं कि अगर इस साइड पॉजिटिव दे रहा है तो इधर नेगेटिव देगा, तो इसका मतलब कि अगर ये पॉइंट दोनों अपोजिट साइड है, अपोजिट साइड है, तो हम क्या बोल देते हैं, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। अगर दोनों सेम साइड होते, दोनों सेम साइड होते, इस साइड होता तो पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव पॉजिटिव, इस साइड होता तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव। तो अगर पॉइंट्स, जो दो पॉइंट्स की बात हो रही है, लाइन के सेम साइड है, तो अगर मैं वो पॉइंट लाइन में इक्वेशन में पुट करता हूं, जो वैल्यू आती है उसको एस नाम देते हैं, तो S one into S two क्या होगा, क्या होगा बेटा, पॉजिटिव होगा। और अगर अपोजिट साइड्स होंगे तो क्या होगा सर, नेगेटिव होगा। वही चीज यहां पे लिखी हुई है कि A X one plus B Y one plus C equal to S one, A X two plus B Y two plus C two, C is equal to S two. तो S one into S two will be greater than zero, both the points on the same side of the line, और S one S two less than zero, both the points on the either sides of the line. ठीक है सर, ओके सर जी। नेक्स्ट देखिएगा ध्यान से, कॉन्ग्रुएंसी, कॉन्क्यूरेंट, कॉन्क्यूरेंट लाइंस मतलब एक पॉइंट से पास होने वाली, अगर तीनों लाइन एक पॉइंट से पास हो रही है तो वी कैन से वो कॉन्क्यूरेंट होंगी, और यू कैन से उनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन एक होगा। आप इसमें दो चीज कर सकते हो, कैसे? एक तो ये बोल सकते हो A one B one C one, A two B two C two, A three B three C three का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो आएगी, ठीक है सर। दूसरी बात क्या बोल सकते हो आप, दूसरी बात ये भी बोल सकते हो कि इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लीजिए। इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अगर ये लाइन भी सेटिस्फाई करती है तो we can say lines are concurrent. Obvious सी बात है ना, क्योंकि अगर इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाला और वही पॉइंट इस लाइन को भी ऊपर आ रहा है तो तीनों लाइन एक ही पॉइंट पे मीट कर रही हैं, बेसिक बात, ठीक है सर। नेक्स्ट देखिएगा ध्यान से, family of lines. Family of lines का मतलब सर कि अगर एक लाइन है इक्वेशन की a one x plus b one y plus c one equal to zero, a two x plus b two y plus c two equal to zero दूसरी इक्वेशन है, तो then the equation of lines passing through their point of intersection, passing through their point of intersection is called as, कितनी लाइन हो सकती है सोच के देखो, ये लाइन L1 है और ये लाइन L2 है। इस पॉइंट से पास होने वाली लाखों करोड़ों जो लाइंस है ना, लाखों करोड़ों लाइंस, लाखों करोड़ों लाइंस जो हैं, ये देखो ऐसे, हाँ सर, ये जो लाइंस हैं सारी, उनको रिप्रेजेंट करने के लिए एक सिंगल इक्वेशन है। ये सूरजमुखी, तू मुझसे दुखी मैं तुझसे दुखी, कल ही मैं मैडम को सुना रहा था, ये सूरजमुखी तू मुझसे दुखी, मैं तुझसे दुखी, जा छत पे चढ़ जा और कूद जा, तू भी सुखी मैं भी सुखी। वो मारने को आ गई यार। <laughs> ठीक है, जस्ट एक ऐसे ही था, मजाक वजाक था, है ना। ये तो मैं क्या कर रहा था, इन सारी लाइंस की इक्वेशन कैसे लिख सकते हो, L1 plus lambda times L2 equal to zero. Lambda की वैल्यू डिपेंड करेगी क्वेश्चन के ऊपर कि क्या वैल्यू दे रखी है। जैसे क्या होगा, वो बोल देगा कि find the line passing through the intersection of these two lines and passing through this point, तो आपको ये इक्वेशन लिखनी पड़ेगी L1 plus lambda times L2, L2 equal to zero. और इससे क्या हो जाएगा, आप जब पॉइंट सेटिस्फाई करोगे तो आपको लैम्डा की वैल्यू मिल जाएगी, फिर लाइन की इक्वेशन मिल जाएगी। तो ये बेसिक कंसेप्ट हैं family of lines, straight lines के बेसिक कंसेप्ट हैं, और इसके ऊपर बथेरे क्वेश्चन पूछे गए, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए, जिनकी बारी आ चुकी है बिल्कुल एग्जैक्ट एक घंटे और सोलह मिनट के बाद, सत्रह सर अब हो गए। हाँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं बेटा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक पानी पीने का ब्रेक ले लिया था मैंने, और वापस से स्टार्ट करते हैं वीडियो जल्दी से बेटा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बात करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्या है बेटा, देखें ये पहला क्वेश्चन देखते हैं। What is the angle between the lines x plus y equal to one and x minus y equal to one. देखो ध्यान से, कैन आई से अगर ये जो इक्वेशन है वो है y is equal to minus x plus one, तो इसका स्लोप कितना हो गया बेटा, माइनस वन। और इस इक्वेशन को मैं क्या लिख सकता हूं बेटा, can I से y is equal to x minus one, है ना। हाँ सर, इसका स्लोप कितना हो गया, वन हो गया। m1 m2 का प्रोडक्ट कितना आ रहा है, माइनस वन आ रहा है। ये तभी पॉसिबल है जब लाइंस क्या हो, परपेंडिकुलर हो। m1 m2, m1 into m2 एक माइनस वन, तो m1, अ, लाइंस क्या है, इन, उन दोनों के बीच में एंगल कितना है, पाई बाय टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the perpendicular distance between the straight lines this equal to zero and this equal to zero. दोनों लाइंस पैरेलल हैं बेटा, क्यों, देखिए ध्यान से, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2। तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि लाइंस क्या है, पैरेलल है। सर अब जो पैरेलल लाइन के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो कितना होता है, कैन आई से c1 minus c2 upon under root of a square plus b square. बिल्कुल सही बात है, लेकिन यहाँ a और b अलग अलग है तो पहले उनको सेम बनाइए। इस लाइन की इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाएगा six x plus eight y plus eighteen equal to zero.
ठीक है सर, यहां ए सिक्स हो गया, यहां भी ए सिक्स है, एट एट है, ये फिफ्टीन है और ये एटीन है। तो कहना इसे this will be equal to P will be equal to eighteen minus fifteen, that will be equal to three upon under root of a square plus b square, six square plus eight square की वैल्यू कितनी होती है, अंडर रूट की तो है सिक्स एट टेन ट्रिपलेट है, पाइथागोरन ट्रिपलेट है तो टेन वैल्यू आ जाएगी इसकी, तो three upon ten will be your answer. क्या ऑप्शन है? हाँ बिल्कुल sir, three by ten is the final answer. ठीक है सर, देखो कितना जल्दी अगर आपको क्वेश्चन पता है, ये प्रीवियस क्वेश्चन है, ये आए हुए सवाल हैं। चलिए सर नेक्स्ट देखिए ध्यान से, if a line is perpendicular to the line five x minus y equal to zero, मतलब कि y is equal to five x line दे रखी है, इसके परपेंडिकुलर लाइन की बात हो रही है, इसका स्लोप कितना है बेटा फाइव है, तो दूसरी लाइन का स्लोप कितना होगा m one into m two should be equal to minus one, तभी तो परपेंडिकुलर होंगी, तो m2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा minus one by five, minus one by five. ठीक है सर, स्लोप आपको पता लग गया दूसरी लाइन का, and forms a triangle of area five square units. कितना एरिया बेटा फाइव स्क्वायर यूनिट्स है विद कोऑर्डिनेट एक्सिस। चलिए अगर आपको स्लोप पता है, मान लो इंटरसेप्ट c है, तो slope intercept form y is equal to m x plus c से इक्वेशन लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो कहना इसे y is equal to slope है minus one upon five times x plus कोई कांस्टेंट c। ये आपका क्या आ गई लाइन की इक्वेशन आ गई इन टर्म्स ऑफ c। अगर c की वैल्यू मिल जाए क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा सर। तो देखिए पहले तो आप ऑप्शन भी एलिमिनेट कर सकते हो क्योंकि आपको पता है स्लोप कितना है, माइनस वन बाय फाइव है। तो इस केस में देखेंगे तो slope I think one by five आ रहा है ना, ये उधर चला जाएगा, ये वन बाय फाइव आएगा, ये तो नहीं होगा। इस केस में देखें तो सर ये स्लोप फाइव हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, है ना। इस केस में देखें सर तो इस केस में तो माइनस वन अपॉन फाइव आ रहा है सर, तो ये ऑप्शन हो सकता है। इस केस में देखें सर तो इस केस में स्लोप फाइव आ रहा है, माइनस फाइव आ रहा है, ये भी नहीं हो सकता, ऑप्शन तो ए होगा। स्लोप के थ्रू भी जा सकते थे, क्वेश्चन खत्म हो जाता, ज्यादा कैलकुलेशन आपको करवानी नहीं चाहते वो, इसीलिए वो क्वेश्चन ऐसे देते हैं। देखना आगे भी समझाऊंगा आपको शॉर्टकट ट्रिक्स जो है क्वेश्चन को ऑप्शंस के हेल्प से कैसे सॉल्व किया जाता है वो आपको यहां पता लगेगा। लेकिन अगर क्वेश्चन सॉल्व करने पे आ ही जाए सर हम, तो कैसे सॉल्व करेंगे? y is equal to this plus this, mx plus c की इक्वेशन आ गई। अब देखिए ध्यान से, ये जो लाइन है, अगर मैं ये ऐसे लाइन मानता हूं तो कैन आई से अगर x की वैल्यू जीरो है तो y कितना आ गया, c आ गया, मतलब जीरो कॉमा c पॉइंट ये हो गया, ठीक है सर। और अगर y की वैल्यू जीरो है, y की वैल्यू जीरो है तो अगर उसके बाद मैं c, अगर x की बात करूं तो कितना आएगा, y की वैल्यू जीरो है तो ये आ गया माइनस सी, और ये आ जाएगा माइनस से माइनस कैंसिल, तो फाइव टाइम्स सी, है ना, फाइव टाइम्स सी हो जाएगा, x will be equal to five c.
तभी तो y जीरो होगा, बिल्कुल सही बात है सर। तो ये पॉइंट क्या हो गया, फाइव सी कोमा जीरो। ये जो ट्रायंगल बन रहा है, यहां पे जो ट्रायंगल बना है सर, इसका एरिया उन्होंने बोला है फाइव स्क्वायर यूनिट्स। कितना बोला है, फाइव स्क्वायर यूनिट्स। अब मैं बोल सकता हूं इस ट्रायंगल का एरिया, ये आपका सी लेंथ है, ये आपकी फाइव सी लेंथ है, तो half into C into five C will be equal to five. यही तो दे रखा है सर, यही तो दे रखा है। एरिया किसके बराबर है, फाइव के बराबर है। तो यहां से फाइव फाइव कैंसिल हो गया, तो C square will be equal to two, तो C will be equal to plus minus root two, plus minus root two. जैसे ही आपके पास सी की वैल्यू आई पुट करिए, इक्वेशन आ जाएगी। तो कैन आई से y is equal to minus one upon five x plus minus root two. तो ये इक्वेशन क्या आ गई बेटा, five y is equal to या plus x plus x is equal to five root two with plus minus sign. बिल्कुल सही बात है सर। तो लेफ्ट हैंड साइड ले आइए, x plus five y plus minus five right two is the final answer. आपको यहां तक पहुंचना ही नहीं था, आपको क्वेश्चन यहीं से सॉल्व कर देना था। स्लोप जैसे ही इस line, if line is perpendicular to the line, यहां तक ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाता, सिर्फ इतनी सी लाइन से क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए था। अगर नहीं कर पा रहे हो तो थोड़ा दिमाग लगाओ, ऑप्शन की तरफ नजर लेके जाओ, ऑप्शन गंदे देख के आप डरिए मत, जो डर गया वो मर गया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question. A straight line intersect x axis and y axis at P and Q respectively. Okay ji, okay sir ji, okay okay bye, ठीक है सर। तो वी कैन से ये P and Q, P कौन सा पॉइंट है, x axis वाला, ये रहा P, ये Q। If three comma five is the mid point of PQ, अरे बताओ फर्जी सवाल, ये थ्री कॉमा फाइव दे दिया मिड पॉइंट, अगर ये थ्री कॉमा फाइव होगा तो मैं क्या बोल सकता हूं, ये सिक्स कॉमा जीरो होगा क्या? कैसे सर? ये मिड पॉइंट है, ये पॉइंट कोई भी होगा इस एक्स कॉमा जीरो टाइप का, ये पॉइंट जीरो कॉमा वाई टाइप का होगा, तो इसका दोनों का मिड पॉइंट देखें तो सिक्स प्लस जीरो या you can say x plus zero upon two will be equal to three, तो एक्स की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। सिमिलरली वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहां से सर, वाई की वैल्यू आ जाएगी सर टेन, इसका दुगना ही तो होगा सिंपल। बिल्कुल सही बात है सर। अब क्या पूछा है, what is the area of triangle O P Q, बताओ। Half into base into height लगाना है, छह इंटू दस साठ बटा दो तीस होता है, आंसर डी। सिर्फ इतना सा सॉल्व किया और क्वेश्चन खत्म हो गया, है ना। दोबारा बता देता हूं, ये जो पॉइंट है ये जो पॉइंट है बेटा, ये पॉइंट अगर एक्स एक्सिस पे है तो ये एक्स कॉमा जीरो टाइप का होगा, ये वाई एक्सिस पे है तो जीरो कॉमा वाई टाइप का होगा, है ना। हाँ, तो सर इन दोनों का मिड पॉइंट क्या होगा, इसका मिड पॉइंट हो जाएगा x by two comma y by two. और क्या, सिंपल सी बात है सर, x प्लस शून्य by two x by two, y plus शून्य by two y by two. इसकी वैल्यू दे रखी है थ्री कॉमा फाइव, तो x की वैल्यू सिक्स आ गई, y की वैल्यू टेन आ गई, एरिया कितना आ गया साठ अपॉन दो, दैट इज थर्टी स्क्वायर यूनिट्स। तो D is the correct answer. Next question देखिए, if a comma two b is the mid point of the line segment joining these two points, इन दोनों का मिड पॉइंट है a comma टू बी, ठीक है सर, और a और टू बी में एक रिलेशन दे रखा है, then find the value of k, ठीक है sir. A and two b is the mid point of this, ये पॉइंट है टेन कॉमा माइनस सिक्स, ये पॉइंट है k कॉमा फोर, एंड इनका मिड पॉइंट क्या है sir, a comma two b. अब बच्चे कह रहे थे ना, देखो जिनको नहीं पता बेसिक सवाल भी आते हैं, देखो मिड पॉइंट थ्योरम पे सवाल आ गया, वन रेशो वन पे सवाल आ गया। तो मिड पॉइंट को निकालने के लिए क्या मैं बोल सकता हूं, ten plus k upon two should be equal to your abscissa, that is a, and sorry ten minus six है ना, हाँ, तो you can say minus six plus four upon two should be equal to, should be equal to two b, should be equal to two b, ठीक है sir. Minus six plus four upon minus six plus four upon two should be equal to two b, तो यहां से टू बी की वैल्यू कितनी आ गई सर, कहना इसे माइनस वन, टू बी की वैल्यू माइनस वन आ गई, ठीक है सर। अब क्या करें सर, के की वैल्यू निकालनी है, इक्वेशन में पुट कर दो, ए की वैल्यू ये रही ten plus k upon two minus two b, minus two b मतलब minus twice of b, twice of b का मतलब कितना हो गया, माइनस टू बी का वैल्यू कितनी होगी, प्लस वन हो जाएगी, हाँ sir, plus one is equal to seven. Question खत्म हो गया sir. Ten plus k plus two is equal to fourteen, तो के की वैल्यू कितनी आ गई सर, टू आ गई। के की वैल्यू कितनी आई, टू आई, और ऑप्शन ए करेक्ट हो गया, ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। सिंपल क्वेश्चन, सिंपल जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an equilateral triangle has one vertex zero comma zero and other vertex as three comma root three, ठीक है सर, थ्री कॉमा रूट थ्री एक वर्टेक्स है, थ्री कॉमा रूट थ्री एक वर्टेक्स है, एक जीरो कॉमा जीरो है, ठीक है। देखो दो टाइप के, दो टाइप के इक्विलेटरल ट्रायंगल बन सकते हैं, एक तो ऐसा बन जाएगा और एक ऐसे बन जाएगा, कुछ ये वाली साइड एक होगी, दूसरी साइड ऐसे आ गई और तीसरी ये साइड आ गई, है ना, ऐसे भी बन सकता है। दो टाइप के इक्विलेटरल ट्रायंगल बन सकते हैं यहां से, ठीक है, तो आप कैसे चेक करोगे बेटा? ऑप्शन से चेक कर लो। देखो जीरो कॉमा जीरो और थ्री कॉमा रूट थ्री के बीच में डिस्टेंस निकालता हूं, डिस्टेंस फॉर्मूला से कितना आएगा? थ्री माइनस जीरो का square, three square plus root three का स्क्वायर दैट इज थ्री का अंडर रूट, तो कितना आ गया सर? रूट ऑफ बारह आ गया। ठीक है सर, अब अगर पॉइंट ये है, थर्ड वर्टेक्स ये है, तो इन दोनों के बीच में डिस्टेंस भी कितना होना चाहिए? रूट बारह होना चाहिए। देखिए ध्यान से, जीरो माइनस जीरो, जीरो का स्क्वायर टू रूट थ्री का होल स्क्वायर मतलब रूट बारह आ रहा है, तो ये पॉइंट हो सकता है। समझ रहे हो क्या कर रहा हूं? इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब डिस्टेंस बराबर, सर जी सर जी ओ सर जी सर जी डिस्टेंस बराबर कर दीजिए, कर रहा हूं बेटा और क्या कर रहा हूं। तो टू रूट थ्री जो है वो zero comma two root three and शून्य कॉमा शून्य में डिस्टेंस कितना आएगा? कहना इसे रूट बारह ही तो होगा सर, ऑब्वियस सी बात है, विच इज टू रूट थ्री तो होगा। हाँ सर, वो भी टू रूट थ्री, तो ये तो हो सकता है सर। ये वाला ऑप्शन भी मैच करते हैं सर, ये वाला ऑप्शन भी मैच करते हैं, कर लीजिए ये वाला ऑप्शन भी, थ्री माइनस रूट थ्री टाइप का, तो ये नीचे की साइड बन रहा है, ओके ऐसा भी तो मल्टीपल इक्विलेटरल ट्रायंगल बन सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है ये वाला बने, इधर भी बन सकता है, एक नीचे की साइड भी बन सकता है ऐसे, है ना, ये भी बन सकता है। तो बहुत सारे इक्विलेटरल ट्रायंगल बन सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो you can say three minus root three, देखिए ध्यान से डिस्टेंस निकालते हैं, थ्री माइनस रूट थ्री का जीरो कॉमा जीरो से डिस्टेंस, अगेन वही रूट ट्वेल्व ही तो आएगा भैया। क्या चेंज हो गया इसमें और इसमें क्या चेंज हुआ है? जब स्क्वेयरिंग कर दोगे आप, देखो दिमाग लगाओ, कैलकुलेशन नहीं करनी, जब आपने थ्री रूट थ्री और जीरो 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 कॉमा जीरो का निकाल दिया दैट इज रूट ट्वेल्व, अब यहां मैं माइनस रूट थ्री कर दूंगा तो क्या फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अंदर तो स्क्वायर हो जाता ना। तो ये कितना आ जाएगा? ये भी रूट ट्वेल्व आ जाएगा, यहां पर भी रूट ट्वेल्व आ रहा था, ए और बी दोनों सही है, मतलब ये C option is the correct one. Options के थ्रू जाओगे आप, क्योंकि इस क्वेश्चन में मल्टीपल आंसर्स पॉसिबल थे, तो जरूरी नहीं है थर्ड ऑप्शन कुछ भी हो सकता था, और भी बथेरे ऑप्शन हो सकते हैं यहाँ पे, है ना। ठीक है सर, नेक्स्ट देखिएगा ध्यान से दोस्तों, इसको तो रब भी कर देता हूं, डिलीट कर देता हूं ये तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से दोस्तों, what is the centroid of the triangle with vertices this. Centroid की बात हो रही है, x1 plus x2 plus x3 upon three, simple ये करना है, x1 plus x2 plus x3, दो प्लस पांच प्लस दो, nine upon three that is three आएगा, x कोऑर्डिनेट थ्री आएगा। ये ऑप्शन गया, ये ऑप्शन गया, ये दोनों ऑप्शन में से कोई होगा। जैसे ही y2 निकालोगे आंसर आ जाएगा minus three minus three minus three, मतलब माइनस वन आएगा सर, सर माइनस थ्री आएगा ना, कैसे sir? Minus three minus three minus three is minus nine upon three that is minus three, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको बताया था अगर जेड कोऑर्डिनेट भी आता है सर जी तो क्या करोगे, z1 plus z2 plus z3 upon three. तो three minus four is minus one, minus two is minus three upon three is minus one, तो B is the correct answer. अगर आप लिखना चाहो तो यहाँ पे लिख लीजिएगा x one plus x two plus x three upon three comma y one plus y two plus y three upon three comma z one plus z two plus z three upon three. ये कौन सा हो गया सर? थ्री डी की बात हो रही है sir, three D vector, three D, जल्दी करेंगे, मजेदार टॉपिक है। नेक्स्ट देखिए ध्यान से दोस्तों, the straight line this, this and this forms a triangle which is, अच्छा सवाल है ये, देखो ध्यान से, y is equal to, can I say minus x plus four लिखा हुआ है, इसका स्लोप m1 बोल देता हूं, कितना है बेटा माइनस वन। दूसरा देखिए ध्यान से, y is equal to minus three x plus four, m two slope है माइनस थ्री। और तीसरा बोल देता हूं ये y is equal to minus one upon three x plus four by three, तो ये m3 हो गया, that is minus one by three. अब देखो ध्यान से, आप इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, आपको क्या पता। एक केस तो ये बनता है कि तीनों का मतलब लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लो और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से डिस्टेंस फॉर्मूला से वो डिस्टेंस निकालो और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अगर डिस्टेंस तीनों बराबर हो गए तो आप इक्विलेटरल ट्रायंगल बोल दोगे, डिस्टेंस दो बराबर हो गए तो आप आइसोसेलेस बोल दोगे, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, ये तो राइट एंगल हो जाएगा। लेकिन वो तो बहुत लेंदी लग रहा है, तो कैसे करोगे आप? तो देखो ध्यान से, अगर तीनों ट्रायंगल बराबर होंगे, मान लो तीनों एंगल बराबर हैं, ये वाले तीनों एंगल बराबर हैं, तो इसका मतलब ये वाली जो लाइन है और ये वाली लाइन है, इन दोनों के बीच में जो एंगल आया टेन थीटा, वो इन दोनों लाइन के बीच में एंगल आएगा टेन थीटा बराबर होगा, और वो इन दोनों के बीच में भी टेन थीटा बराबर होगा। तो basically I just need to calculate the tan theta, that is angle between the lines. जैसे ही आपकी वैल्यू आ जाएगी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो आइए इन दोनों लाइन में देखते हैं। टेन थीटा देखिए, कहना इसे m one minus m two upon one plus m one m two, यही तो होगा, हाँ जी। तो कहना इसे टेन थीटा कितना आया यहाँ पे, ये आ गया two by four, that is one by two. ये इन दोनों लाइन के बीच में एंगल है। इन दोनों लाइन के बीच में एंगल निकालें तो टेन थीटा टू बोल देते हैं, कहना इसे this minus this upon one plus this into this, ठीक है दोस्तों। तो कहना इसे ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा माइनस टू बाई थ्री, है ना, हाँ सर, और ये हो जाएगा सर फोर बाई थ्री।
का मॉडुलस। आ देखो काम बन गया, कितना हुआ ये, ये भी वन बाई टू आया क्या? हाँ सर ये भी वन बाई टू आया, यहां भी वन बाई टू आ रहा है, यहां भी वन बाई टू है। तीसरा वन बाई टू आते ही आप बोल दोगे इक्विलेटरल। अगर तीसरा वन बाई टू नहीं आएगा आप बोल दोगे आइसोसेलेस और टिक करके आगे निकल जाओगे। कहना इसे टेन थीटा थ्री निकाल लो सर, टेन थीटा थ्री निकालते हैं, दिस माइनस दिस, तो minus three plus one by three upon one plus this into this, one आ गया। हाँ सर ये तो किसी हालत में वन बाई टू नहीं आता दिख रहा, लेकिन फिर भी आपके लिए कर रहे हैं। ये कितना आएगा बेटा, minus eight by three upon twice upon two, द्वितीय है ना, तो दिस इज कितना आ जाएगा बेटा ये फोर बाय थ्री है ना। हाँ सर ये फोर बाय थ्री हो गया, तो which is not equal to these two, तो दो एंगल बराबर है सर, तीसरा एंगल बराबर नहीं है, ट्राइंगल आइसोसेलेस ट्राइंगल हो गया। कौन सा ट्राइंगल हो गया? आइसोसेलेस ट्राइंगल हो गया। ठीक है सर, चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, अब ट्यून खुद बजा लेना, ठीक है। तो what is the equation of the straight line which is perpendicular to this? Perpendicular to this मतलब कि इसका स्लोप कितना है, वन है सर, तो दूसरे का स्लोप कितना होगा, परपेंडिकुलर लाइन का स्लोप माइनस वन होगा क्या सर? पहले स्लोप देख लो, माइनस वन किस किस केस में आ रहा है, या पासेस थ्रू थ्री कॉमा टू। अरे बताओ थ्री कॉमा टू से ये पास हो रहा है? नहीं सर। ये पास हो रहा है, ये पास हो रहा है क्या? नहीं हो रहा। ये पास हो रहा है? नहीं हो रहा sir. Three comma three plus two should pass हो रहा है तो सेटिस्फाई करना चाहिए ना। ये पास हो रहा है सर और ये पास नहीं हो रहा, नहीं ये भी पास हो रहा है, three minus two equal to one, तो ये भी ऑप्शन हो सकता है सर और ये भी ऑप्शन हो सकता है। ये दो ऑप्शन तो निकल गए। अब स्लोप कितना होगा सर? माइनस वन स्लोप होगा। इस केस में स्लोप कितना है? इस केस में सर स्लोप है माइनस वन। इस केस में स्लोप कितना है? इस केस में स्लोप है सर वन। तो ये आंसर नहीं होगा, आपका आंसर क्या हो गया? B option. इक्वेशन लिखने की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ ऑप्शन देखिए, पॉइंट सेटिस्फाई करेंगे, वो दो ऑप्शन कट गए, कई बार तो तीनों ऑप्शन कट जाएंगे, जैसे ही तीनों ऑप्शन कट गए काम बन जाएगा। ये ऑप्शन नहीं आ रहा, ये थ्री माइनस टू है ना, हाँ ये ऑप्शन तो आ रहा था, लेकिन इसका स्लोप जो है सर, इसका स्लोप कितना आ रहा है? वन आ रहा है। हमें स्लोप कितना चाहिए? माइनस वन चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से, if these three lines are concurrent, तो मैंने क्या बताया था आपको, आप एक डिटर्मिनेंट लिख सकते हो। ये देखो क्या लिखा हुआ है, four x plus three y minus one equal to zero. दूसरा क्या है sir, x plus x minus y plus five equal to zero, और तीसरा क्या है sir, b x plus five y minus three equal to zero. तो इसमें जो डिटर्मिनेंट आएगा उसकी वैल्यू कितनी है, four three minus one, one minus one five, b five minus three. इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू शून्य होनी चाहिए, बिल्कुल सर। इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालने के लिए आपने क्या किया सर, हमने कुछ नहीं किया, हमने four one b three minus one five को दोबारा लिख दिया और क्रॉस मल्टीप्लाई करते गए। तो कहना इसे ये आया चार तीन बारह प्लस पंद्रह बी माइनस पांच, है ना। सिखाया था डिटर्मिनेंट में, भूल तो नहीं गए दोस्तों, बस क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, ऐसे ऐसे ऐसे। ये वैल्यू आई, पॉजिटिव साइन के साथ रख दी। अब वापस आते हो नेगेटिव साइन के साथ, देखो three into one is three into minus three is minus nine, लेकिन नेगेटिव साइन के साथ तो प्लस नाइन हो गया। फाइव फाइव ट्वेंटी माइनस हंड्रेड हो गया सर, ये ये कितना हो गया, plus b that is minus b equal to zero. बस ये वैल्यू है, आपको आंसर निकालना है, इस वैल्यू से आंसर आ जाएगा फिफ्टीन बी और ये आ गया फोर्टीन बी सर। बारह माइनस पांच इज सात, सात प्लस नौ is sixteen, minus hundred is minus eighty four, तो इक्वल टू जीरो। तो fourteen b is equal to eighty four, b की वैल्यू कितनी आ गई सर, कहना इसे सिक्स आ गई, हाँ सिक्स आ गई। That is your answer C option, C option is the final answer. तो ये डिटर्मिनेंट निकालना था और कुछ नहीं करना था, हल्की सी कैलकुलेशन थी, आप वो जल्दी जल्दी कर लीजिएगा। और ये तो मैं आपको समझा रहा हूं इसलिए टाइम लग गया। दूसरा वे कैसे है बेटा, देखो इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल के उसके अंदर सेटिस्फाई कर दो, सिंपल है। Y की वैल्यू इधर पुट कर दी तो थ्री टाइम्स, ये मेथड टू है, y की वैल्यू कितनी है बेटा, three times x plus five plus four x should be equal to one, तो तीन और चार सात x is equal to minus fourteen, x की वैल्यू आई माइनस टू, एक्स की वैल्यू माइनस टू आई तो y की वैल्यू थ्री आ जाएगी, y will be equal to three. Satisfy कर दो, y की थ्री तो ये फिफ्टीन, x की माइनस टू तो minus two b equal to three, ठीक है सर। तो minus two b is equal to, ये ज्यादा इजिली हो गया ना, माइनस ट्वेल्व, बी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा सिक्स। ये मेथड टू है, मेथड टू इजी है as compare to method one, उसमें डिटर्मिनेंट निकालना है, इसमें बहुत इजी करना है, कैलकुलेशन इजी होंगी, बस आपको पकड़ना होगा कि कहां कैलकुलेशन इजी करवा रहे हैं, कहां कैलकुलेशन टफ हो रही है। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट सवाल, The points 1 and 1, 3 and 5, 1 are the two opposite vertices of a rectangle. The other two vertices lie on the line. तो ये जो लाइन है किसकी इक्वेशन हो गई सर? ये सर ये इक्वेशन जो है किसकी है? डायगोनल की इक्वेशन है, है ना? हाँ सर, क्योंकि अगर ये दो वर्टेक्स गिवन है, लेट अस अज्यूम ये वाला वर्टेक्स और ये वाला वर्टेक्स गिवन है, तो दोनों दूसरे वर्टेक्स जो है वो किस पे लाई कर रहे हैं? इस लाइन पे। वो लाइन कौन सी है? Y equal to two x plus c, तो ये डायगोनल की लाइन होगी, बिल्कुल सही बात है। और you know this कि डायगोनल जो होंगे वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, हाँ सर। तो इनका जो मिड पॉइंट होगा, इसका और इसका मिड पॉइंट जो होगा वो इस लाइन के ऊपर लाई करेगा। क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। इन दोनों का मिड पॉइंट कितना आया? Can I से one plus five upon two comma three plus one upon two will lie on this point, this line, है ना? हाँ सर, तो ये कितना आया सर? थ्री कॉमा टू आ गया। थ्री कॉमा टू सेटिस्फाई होना चाहिए, two is equal to two into three plus c, तो सी की वैल्यू आ गई माइनस फोर। क्या कोई ऑप्शन मैच कर रहा है? हाँ सर, डी ऑप्शन मैच कर रहा है। देखो छोटी छोटी बारीकियों से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और बच्चों को जिनको बारीकियां नहीं पता वो जो हवा में तैयारी करते हैं वो ऐसे क्वेश्चन को छोड़ के आते हैं। हार्डली दस, थर्टी सेकंड का सवाल, हार्डली थर्टी सेकंड का, अगर आपको कंसेप्ट पता है। कंसेप्ट नहीं पता तो फिर गड़बड़। देखो क्या करना क्या था, इन दोनों का पॉइंट ऑफ देखा आपने, क्वेश्चन पढ़ा, दस सेकंड निकल गए आपके, आपने कहा अच्छा अच्छा डायगोनल की इक्वेशन है ये, इन दोनों का मिड पॉइंट निकालता हूं, थ्री टू सेटिस्फाई किया, two is equal to six plus c, c की वैल्यू माइनस फोर, टिक कर दिया, खत्म हो गया सवाल, है ना। चलिए आगे बढ़िए बेटा। What is the distance between the lines? ये तो वही वाला सवाल है, थ्री बाई टेन, है ना, सेम क्वेश्चन है बेटा, एट, हाँ ये सेम क्वेश्चन है, एटीन बन रहा है ना, eighteen minus fifteen upon ten आ जाएगा, that is three upon ten. Next question देखिए ध्यान से, the equation of line when the portion of it intercepted between the axes. अच्छा, the equation of line intercepted between the axes is divided by the point two comma three, मतलब टू कॉमा थ्री जो पॉइंट है वो डिवाइड कर रहा है जो इंटरसेप्ट आया है उसको किस रेशो में, थ्री रेशो टू में, थ्री रेशो टू में, मतलब टू कॉमा थ्री पॉइंट तो लाई कर रहा है लाइन के ऊपर। देखो ध्यान से, टू कॉमा थ्री सेटिस्फाई कर रहा है नहीं, टू कॉमा थ्री सेटिस्फाई कर रहा है नहीं, क्वेश्चन खत्म हो गया। दो ऑप्शन बच गए, एक्स प्लस वाई यहां सेटिस्फाई हो रहा है, यहां देखो टू कॉमा थ्री तो एट प्लस ट्वेंटी सेवन, नहीं ये ऑप्शन में नहीं, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
सिर्फ टिक करना था। टू कोमा थ्री क्वेश्चन पढ़ते ही पता लगा टू कोमा थ्री लाई कर रहा है। देखो ध्यान से, ये एटीन प्लस ट्वेल्व थर्टी के बराबर है, बी ऑप्शन परफेक्ट हो गया। आपको सॉल्व नहीं करना क्वेश्चन, आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना, आपको क्या करना है, ये चेक करना है कि टू कोमा थ्री किसके ऊपर लाई कर रहा है। बताओ, दसवीं क्लास के बच्चे को बोले तो वो चेक कर देगा। Next question, what is the equation of straight line passing through the point two comma three? Two comma three से पास कर रहे हैं, two comma three, two comma three, four plus three seven, नहीं, two comma three, two comma three नहीं, है ना, passing through the point two comma three नहीं है, टू कोमा थ्री हो सकता है सर, टू कोमा थ्री हो सकता है सर, दो इक्वेशन तो चलेगी, टू कोमा थ्री हाँ हो सकता है। Making an intercept on the positive y axis equal to twice its intercept on the positive x axis. देखो ध्यान से, जो पॉजिटिव y axis के ऊपर इंटरसेप्ट है इज इक्वल टू ट्वाइस, मतलब कि यहां अगर इंटरसेप्ट x है तो यहां इंटरसेप्ट कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। ये वाला इंटरसेप्ट निकालने के लिए क्या करूं, ये वाला पॉइंट चाहिए आपको जहां y जीरो है। देखो इसमें y की जीरो करते ही x की वैल्यू हाफ आ जाएगी और x जीरो करते ही y कितना आ जाएगा बेटा, माइनस वन आ जाएगा, है ना। X जीरो करते ही y माइनस वन आ जाएगा। तो एक पॉइंट तो हो गया हाफ कोमा जीरो, एक पॉइंट हो गया माइनस वन कोमा जीरो। ये तो नहीं होगा क्योंकि उसने बोला पॉजिटिव y एक्सिस। तो इस पे देखो ध्यान से, x की वैल्यू जीरो रखते ही y कितना आ रहा है सेवन, y की वैल्यू जीरो रखते ही x कितना आ रहा है सेवन अपॉन टू। एक पॉइंट हो गया जीरो कॉमा सेवन, एक पॉइंट हो गया seven by two comma zero. ये आपका x इंटरसेप्ट हो गया, ये आपका y इंटरसेप्ट हो गया, क्वेश्चन सॉल्व हो गया, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ऑप्शन क्या आया, बी ही करेक्ट हो गया, क्योंकि इसी में जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट है वो सेटिस्फाई कर रहा है। अगर ऐसे नहीं करना तो आइए x आप ये a मान लो यार, x मत मानो, है ना, कंफ्यूजन हो जाएगी। A two A, x upon a plus y upon two a is equal to one, खत्म क्वेश्चन। X की वैल्यू टू, y की वैल्यू थ्री, a की वैल्यू आ जाएगी, पुट करो आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से, what is the equation of line passing through the point of intersection of these and parallel to this line? इस लाइन का स्लोप कितना है, वन है। Y is equal to x minus ten लिखा हुआ है ना, ये y equal to x minus ten लिखा हुआ, स्लोप वन है। क्या इस लाइन का स्लोप वन है? नहीं सर। क्या इस लाइन का स्लोप वन है? हाँ सर। क्या इस लाइन का स्लोप वन है? हाँ सर। क्या इस लाइन का स्लोप वन है? हाँ सर। एक ऑप्शन गया। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास होने वाली, अच्छा हाँ, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास होने वाली लाइन देखिए ध्यान से, इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकालोगे? ये आपके पास लिखा हुआ है x plus two y minus three equal to zero, बहुत इजी है ये तो। और एक है two x minus y plus five equal to zero. Two से मल्टीप्लाई कर लो ऊपर वाली इक्वेशन को और सॉल्व कर दो। अदरवाइज आप ऐसे भी कर सकते हो, देखो ध्यान से, x की वैल्यू कितनी आएगी, this into this minus one, this this into this four, minus one minus four, that is minus five, नीचे की साइड माइनस फाइव आ गया, और y भी कितना आ गया बेटा, माइनस फाइव, है ना। ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन वाला मेथड है। अब x को छुपा लो, पहले क्या किया बेटा हमने थ्री को छुपा लिया, this into this minus this into this, ठीक है सर, माइनस फाइव आ गया। अब आप x को छुपा लीजिए तो कितना आएगा, two into five ten minus minus one into minus three, ten minus three seven, तो वो लिख सकते हो आप, तो ऐसे निकाल सकते हो। अदरवाइज आप वैसे भी, ये तो इजी सी इक्वेशन थी, तो इसको टू से मल्टीप्लाई किया, ये फोर किया, ये सिक्स किया, जीरो हो गया, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये कैंसिल आउट, ये थ्री वाई, नहीं सर फाइव वाई, और ये minus eleven equal to zero, y की वैल्यू ग्यारह बटा पांच आ गई। जैसे ही y की वैल्यू ग्यारह बटा पांच आई, यहां सेटिस्फाई करिए तो टू एक्स माइनस ग्यारह बटा पांच प्लस पांच इक्वल टू शून्य, यहां से x की वैल्यू आ जाएगी। पुट करिए, आंसर आ गया। स्लोप पता है, पॉइंट पता है, आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से। What is the equation of line, straight line cutting and intercept of two units from the negative direction of y axis, है ना, नेगेटिव डायरेक्शन, तो मतलब यहां पे कट कर रहा है टू यूनिट्स का, मतलब पॉइंट क्या हुआ दोस्तों, जीरो कॉमा माइनस टू, ठीक है sir. And inclined at thirty degree with the positive direction, मतलब लाइन कुछ ऐसी हो जाएगी, ये एंगल कितना है थर्टी डिग्री, तो स्लोप कितना हो गया tan thirty degree, that is one by root three. Slope पता है आपको, एक पॉइंट पता है, y is y minus y one is equal to m times, m कितना है one by root three, x minus x one. खत्म हो गया सवाल। स्लोप पता है, पॉइंट पता है, पॉइंट स्लोप फॉर्म से इक्वेशन लिख दी, तो y plus two is equal to x by root three. देख लीजिए कहां आ रहा है, प्लस वाला है ना, कुछ गड़बड़ी कर दी क्या, देखो ध्यान से, root three y plus two root three minus x equals to zero, तो यू कैन से ये वाला भी तो आ रहा है, थ्री रूट टू आ रहा है, लेकिन टू रूट थ्री लिखना है हमें, तो थ्री रूट टू ये नहीं हो सकता, टू रूट थ्री नहीं हो सकता, एक्स और वाई के साइन अलग अलग होने चाहिए, ये नहीं है, रूट थ्री वाई और एक्स और माइनस टू रूट थ्री ये आ जाएगा, एक्स और वाई के साइन अलग अलग हैं, ये नहीं हो सकता, है ना, यही तो है, यही तो लिखा हुआ है। इसको इधर ले जाओ, सबको उधर ले जाओ, या माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो x minus three root y minus two root three equal to zero, D option is the correct one sir. जल्दी खत्म करो सर, जल्दी जल्दी जल्दी। What is the equation of straight line cutting and intercept, अभी तो किया था भाई, रिपीटेड सवाल है बेटा, रिपीटेड सवाल है ये, कुछ कॉपी हो गया होगा, डिलीट कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके, ये और अगला क्वेश्चन, ये होमवर्क क्वेश्चन है बेटा। नेक्स्ट ये क्वेश्चन और अगला question, this is homework question. ये प्यारा सवाल है, प्यारा सवाल, प्यारा सवाल का आंसर बताइएगा, वेट करेंगे हम, है ना। प्यारा सवाल है, इसमें देखो परपेंडिकुलर डिस्टेंस नहीं पूछा इन्होंने, क्या पूछा, अलोंग दिस लाइन पूछा। मान लो एक पॉइंट है कोई यहाँ पे, एक लाइन ऐसे, एक पॉइंट यहाँ पे है, तो वो कह रहा है इस पॉइंट का इस लाइन से इस लाइन के अलोंग या इस लाइन के अलोंग डिस्टेंस बताओ, तो इसके अलोंग डिस्टेंस निकालना है। ये अच्छा सवाल है, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, मजा आएगा इस क्वेश्चन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से दोस्तों। अरे दोस्तों सो गए क्या? <laughs> नहीं सर, इतने मजेदार लेक्चर और सो जाएं, इतने प्यारे प्यारे क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन आज हम करके जाएंगे सर। जल्दी आइए। What is the equation of the straight line this passing through the point minus one comma two? पहले तो चेक कर लिया करो, माइनस वन कॉमा टू को सेटिस्फाई करने वाला minus two plus six minus four, ये तो हो रहा है satisfy. Minus one plus two minus one, ये भी सेटिस्फाई हो रहा है, तो पॉइंट अच्छे दे दिए इस बार। Minus two plus six minus five, कहते ही बेड़ा गर्क कर दिया है ना। <laughs> माइनस टू, सॉरी माइनस थ्री हो गया ये, ये कितना हो जाएगा बेटा माइनस फोर, ये भी हो सकता है, तो एक ऑप्शन तो गया। What is the equation of line parallel to this? Parallel to this मतलब इसका स्लोप कितना है बेटा माइनस टू अपॉन थ्री। सर आप कैसे लिखते हो? अरे माइनस ए अपॉन बी ना, माइनस टू अपॉन थ्री, ठीक है सर। तो इसके पैरेलल होगा बेटा तो उसका भी स्लोप माइनस टू अपॉन थ्री होगा, बिल्कुल सर। ये होगा क्या? नहीं होगा सर। ये हो सकता है क्या सर? इसका भी सर माइनस टू अपॉन थ्री है। ये हो सकता है क्या सर? नहीं, इसका सर माइनस थ्री अपॉन टू है। Equation of straight line parallel to this, equation क्या आ गई बेटा? ए आंसर आ गया, खत्म हो गया सवाल। अदरवाइज आप किससे कर सकते थे? स्लोप, पॉइंट स्लोप फॉर्म से, है ना। Find the incentre of the triangle, ये क्वेश्चन आया था और जो समझदार बच्चा होगा उसने ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा। कैसे? देखो ध्यान से, in centre of the triangle with the vertices this, vertices देखो, वर्टिसेस बहुत प्यारे दे रखे हैं। क्या वर्टिसेस दे रखे हैं? जीरो कॉमा जीरो, एक है टू कॉमा जीरो और एक है one by root three, one comma root three, one comma root three. आप एक चीज सोच के देखो, यहां से अगर परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो ये भी वन, ये भी वन, ये तो वन था ही क्योंकि ये डिस्टेंस वन है, तो ये भी वन हो जाएगा, ठीक है सर। ये कितना हो जाएगा बेटा? रूट थ्री हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है सर। ये वन, ये रूट थ्री, परपेंडिकुलर डिस्टेंस से पाइथागोरस थ्योरम से ये टू आ जाएगा, हाँ सर, और ये भी टू आ जाएगा, हाँ सर, और ये भी टू है, हाँ सर, तीनों साइड टू है, मतलब ट्राइंगल कौन सा है? इक्विलेटरल ट्राइंगल है। और इक्विलेटरल ट्राइंगल में इन सेंटर, सरकम सेंटर, सेंट्रोइड सारे क्या होते हैं? कोइंसाइड करते हैं। तो वी कैन से आप सिर्फ क्या करना है आपको इस केस में x1 plus x2 plus x3 upon three comma y1 plus y2 plus y3 upon three. देख रहे हो कितना प्यारा सवाल, छोटे सी स्टेटमेंट के ऊपर कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में ये सारे जो पॉइंट्स होते हैं कोइंसाइड करते हैं, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो वन प्लस शून्य plus two is three upon three is one. ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। Root three upon three is one by root three, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। समझ रहे हो, डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। ठीक है दोस्तों, आज थोड़ा वीडियो ज्यादा लंबा हो गया। लास्ट सवाल आज का क्या है, if the vertex of the triangle is this, एक वर्टेक्स दे दिया एक कॉमा एक, वन कॉमा वन, ठीक है, and the mid point of two side of the triangle through this vertex are minus one comma half, मतलब एक minus one comma two and three comma two. इस साइड से, इस वर्टेक्स से जो साइड निकल रही है उनका मिड पॉइंट दे दिया, तो आपको सेंट्रोइड निकालना है ट्रायंगल का। कितना इजी सवाल है, देखो ध्यान से। क्या मैं बोल सकता हूं अगर इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स x1, y1 है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स x2, y2 है, ये x1, y1 और 1 1 का मिड पॉइंट ये है, है ना। तो अब आप सोच के देखिए, क्या मैं बोल सकता हूं x1 plus one upon two की वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए, माइनस वन के बराबर। तो x1 की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी बेटा, माइनस थ्री के बराबर। तो ये वर्टेक्स कितना आ जाएगा, माइनस थ्री। सिमिलरली सोचिए y1 plus one upon two, y1 plus one upon two should be equal to two, तो y1 की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी बेटा, थ्री के बराबर हो जाएगी, है ना। हाँ सर, तो ये वैल्यू किसके बराबर होगी, थ्री के, माइनस थ्री कॉमा थ्री आ गया। सिमिलरली आप इसको भी निकाल सकते हो, एक और अगर ये पांच होगा, ये एक है, ये पांच होगा, तभी दोनों का सम करके डिवाइड बाय टू करूंगा तो थ्री आएगा, है ना। तो ये वर्टेक्स कितना आ गया, फाइव आ गया। डायरेक्टली करना दिखा रहा हूं लिखने की बजाय, ये प्लस ये करूं, डिवाइड बाय टू करूं तो टू आना चाहिए, मतलब ये वैल्यू थ्री होगी तो this plus this upon two जो होगा वो टू आ जाएगा, तो ये पॉइंट कितना आ गया, थ्री हो गया। तीनों वर्टेक्स पता लग गए, सेंट्रोइड निकालना है, this plus this plus this, पांच माइनस तीन, दो प्लस एक, थ्री अपॉन थ्री, तो वन आ गया। सारे ऑप्शन गायब हो गए।
D option correct हो गया। One plus three is four plus three is seven upon three, that is seven by three. Verify कर दिया, इतना टाइम भी है हमारे पास कि हमने वेरीफाई कर दिया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले सेशन में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। Please take care of yourself and of your family. Tata, bye bye, take care.